आज की पुस्तक के लोकार्पण में भारत का पक्ष द केस फ़ॉर इंडिया के लिए यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है। आज जिन मनीषियों से मिलने और श्रवण करने के बाद आप आह्लादित होने वाले हैं, उनमें हमारे मुख्य अतिथि सम्माननीय मान्यवर डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी, प्रसिद्ध विचारक एवं अध्येता तथा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र न्यास के अध्यक्ष सम्माननीय श्रद्धेय गुरुवर श्री राम बहादुर राय जी, विशिष्ट अतिथि प्रोफेसर योगेश सिंह, कुलपति दिल्ली विश्वविद्यालय, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के विधान विद्वान सदस्य सचिव डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी, पुस्तक की अनुवादिका सुश्री अंशु गुप्ता, नेहरू स्मारक संग्रहालय से कलानिधि विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर रमेश चंद्र गौड़ जी, आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ। अपनी संस्कृति का निर्वहन करते हुए हम अपने मंचासीन अतिथियों का अभिनंदन करने के लिए सदस्य सचिव डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी से आग्रह करते हैं कि वह अनुभाव, प्रावरण तथा स्मृति चिन्ह से अभिनंदन करें। हमारे मुख्य अतिथि प्रख्यात विचारक डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी, तालियों से स्वागत कीजिए। विशिष्ट अतिथि प्रोफेसर योगेश सिंह, कुलपति दिल्ली विश्वविद्यालय। सुश्री अंशु गुप्ता जी, नेहरू स्मारक संग्रहालय से। साहित्यकार समाज का सर्वाधिक संवेदनशील सदस्य होता है। अध्ययन, चिंतन, मनन की त्रिवेणी के संगम पर उसके हृदय में सहानुभूति, पावन भावधारा का जो उदय होता है, वही मानसिक अंतर्द्वंद कलाकार की पहचान होता है। अब मैं स्वागत वक्तव्य के लिए नई तकनीक के प्रणेता, कर्मठ कलानिधि विभागाध्यक्ष तथा राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के निदेशक प्रोफेसर रमेश चंद्र गौड़ जी से स्वागत वक्तव्य के लिए अनुरोध करती हूँ।
आप सभी का मेरा सादर प्रणाम। मंच पर विराजमान माननीय अतिथिगण तथा इस सभागार में मौजूद सभी देवियों सज्जनों और हमारे फेसबुक लाइव से जुड़े हुए सभी दर्शकगण, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के कलानिधि विभाग की तरफ से मैं आपका इस पुस्तक लोकार्पण कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, IGNCA बुक सर्किल के अंतर्गत इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का कलानिधि विभाग हर महीने इस तरह के दो या तीन कार्यक्रमों का आयोजन करता रहता है।
कलानिधि विभाग जो कि भारत का ही नहीं, विश्व का एक बहुत ही अनोखा और बहुत ही बृहद संग्रहालय है, जिसमें तीन लाख से ज़्यादा पांडुलिपियाँ, चार या पाँच लाख से ज़्यादा प्रिंटेड बुक्स और करीब 45 पर्सनल कलेक्शन जो archival collection, art historian, photographers, musicians, उन सब के संग्रहित हैं। उसके साथ साथ एक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का एक अनोखा प्रोग्राम है, जिसमें कि भारत के जो साहित्यकार, जो सांस्कृतिक रिसर्चर हैं, उनके पर्सनल कलेक्शन को यहाँ पर करीब 24 पर्सनल कलेक्शन का एक महत्वपूर्ण संग्रह किया गया है। आज इसके कार्यक्रम में जिस पुस्तक का लोकार्पण हम करने जा रहे हैं, भारत का पक्ष, द केस फ़ॉर इंडिया, इस पुस्तक को 1930 में एक अमेरिकी लेखक, इतिहासकार एवं दार्शनिक विल ड्यूरेंट ने लिखा था, जिसका कि अनुवाद सुश्री अंशु गुप्ता जी, जो कि नेहरू मेमोरियल म्यूजियम में कार्यरत हैं, उन्होंने किया है। ये पुस्तक भारत के उस समय के ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन की एक आँखों देखी, एक निष्पक्ष किसी विदेशी द्वारा लिखी हुई सच्ची दास्तान है, जिसको कि हम सभी को जानना चाहिए। और इसी के लिए हमारे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र ने डिसाइड किया कि इसका लोकार्पण हो और इस पर चर्चा हो। और आज हम बहुत ही सौभाग्यशाली हैं कि इस पुस्तक लोकार्पण के लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं मुख्य अतिथि परम श्रद्धेय आदरणीय डॉक्टर कृष्ण कृष्ण गोपाल जी। कृपया उनका स्वागत करिए और हम आपके बहुत आभारी हैं सर कि आपने हमें अपनी उपस्थिति से अनुग्रहित किया। और विशेष अतिथि के रूप में हमारे साथ उपस्थित हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर योगेश सिंह। सर, मैं आपका स्वागत करता हूं और धन्यवाद देता हूं आपकी। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता हमारे मार्गदर्शक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र न्यास के अध्यक्ष परम श्रद्धेय श्री राम बहादुर राय जी करते हैं, जिनके मार्गदर्शन में हम इस, इन, इस तरह के कार्यक्रमों का निरंतर आयोजन करते रहते हैं। धन्यवाद सर। अब हमारे बीच हैं अनुवादक इस पुस्तक की सुश्री अंशु गुप्ता जी, जिन्होंने ये महत्वपूर्ण कार्य किया है। हम आपको धन्यवाद देते हैं, बधाई देते हैं और स्वागत करते हैं आपका। लास्ट बट नॉट लीस्ट, हमारे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के सदस्य सचिव, एक डायनेमिक लीडर, जिनकी लीडरशिप में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र गत छः वर्षों से नई ऊंचाइयां प्राप्त कर रहा है और इन्हीं के डायरेक्शन में ही हम सब लोग काम करते हैं और इन ऊंचाइयों को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद सर, आपका स्वागत है। आज के इस पुस्तक लोकार्पण के लिए आप सभी का स्वागत है। मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि हम सुनना चाहेंगे आज अपने माननीय अतिथियों को। इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद।
धन्यवाद सर, कलानिधि के संकुल जगत की सारगर्भित जानकारी देने के लिए। समय का मुसाफिर गुजरता रहेगा, ज़माना तुम्हें याद करता रहेगा। आज की पुस्तक परिचय के लिए अब मैं सुश्री अंशु गुप्ता जी को आमंत्रित करूँगी। कहने में अतिशयोक्ति नहीं होगी कि आज की पुस्तक एक विलक्षण ग्रंथ बनकर उभर आई है, जिसका शीर्षक एक है, लेकिन ऐतिहासिक दृष्टि से यथार्थ को विशिष्ट शैली से प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत किया गया है। अंशु गुप्ता जी ने नेहरू विश्वविद्यालय से हिंदी साहित्य में एमफिल और केंद्रीय हिंदी संस्थान से अनुवाद में डिप्लोमा पूर्ण कर कई पुस्तकों का सृजन किया है। आप कई पुरस्कारों से सम्मानित हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र से प्रकाशित पुस्तक धरोहरों के संदर्भ में प्रोफेसर बीबी लाल के शोध पत्रों के संकलन का अनुवाद करने का श्रेय भी अंशु जी को जाता है। वर्तमान में आप नेहरू स्मारक संग्रहालय में अनुवादक के पद पर कार्य कर रही हैं। मैं आपको पुनः आमंत्रित करती हूँ।
सबको मेरा नमस्कार। और इस सभा मंडप में उपस्थित आप सब लोग जो कीमती समय निकाल के इस आयोजन का हिस्सा बने हैं, उसके लिए मेरा आभार। मंचासीन हमारे अतिथिगणों को भी मेरा आभार। मुझसे इस पुस्तक के बारे में बोलने को कहा गया है, तो जहाँ तक इस पुस्तक का सवाल है तो मेरी भूमिका सिर्फ एक अनुवादक की है। फिर भी कुछ मोटी-मोटी बातें मैं रखूँगी। प्रसन्नता का विषय ये है कि इतनी सदियों से भूली ये पुस्तक आज चर्चा में है और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र ने इस पर विद्वानों के साथ एक विचार विमर्श के लिए मंच प्रदान किया है। मैं IGNCA की आभारी हूँ, विशेष रूप से डॉक्टर जोशी जी की, जिनके सार्थक पहल से ये कार्यक्रम आज संभव हो पाया है। अब आप लोग मुझे देख पाएंगे शायद। <laughs> यूँ तो मैं साहित्य की विद्यार्थी हूँ और इतिहास और गणित ये शुरू से मुझे डराते रहे हैं, आज भी डराते हैं। लेकिन जब अनुवादक की हैसियत से मैं कोई पुस्तक अनुवाद के लिए उठाती हूँ तो फिर मैं ये नहीं सोचती कि ये साहित्य की है कि इतिहास की है या किसी अन्य विषय की है।
इस पुस्तक के बारे में मैंने विद्वानों से बहुत सुन रखा था और हमेशा एक ही विचार मन में आता था कि यदि ये इतनी महत्वपूर्ण पुस्तक है तो मैंने स्कूल में या कॉलेज में अपने पाठ्यक्रम में इस पुस्तक के बारे में क्यों नहीं पढ़ा या इसका कोई अंश क्यों नहीं पढ़ा। ये यही उत्सुकता थी शायद जो मुझे इस पुस्तक की ओर आकर्षित करती रही। और जब मैंने ये पुस्तक ली और देखी तो पहली बात जो जहन में आई, जो रजिस्टर हुई, वो यही थी कि यह एक आई विटनेस अकाउंट था, वो भी एक विदेशी इतिहासकार will Durant का लिखा हुआ, जिसे हमने नज़रअंदाज करके, जिसे हमारे इतिहासकारों ने नज़रअंदाज करके इतिहास लिखा था। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह थी कि द वेरी फैक्ट कि ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इसको बैन किया, ये अपने आप में कितनी महत्वपूर्ण है, ये पुस्तक प्रकाशित करती है। हम सब जानते हैं कि इतिहास जो है वो प्रत्यक्षदर्शियों और विजेताओं द्वारा लिखा जाता है। इस दृष्टि से ये एक बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। कहने में गलती नहीं होगी कि ये एक क्लासिक रचना है जिसमें will Durant ने ब्रिटिश सरकार की जितनी भी नीतियाँ थीं और जितनी भी दलीलें उन्होंने दी, उस सब का उन्होंने पोल खोल के रख दिया और ये साबित कर दिया कि उनके द्वारा भारत जो लोकहित में वो नीतियाँ बना रहे थे वो वास्तव में उनके हित में थी, ना कि भारत के हित में। इस पुस्तक में उन्होंने आँखों देखा जो भी विवरण प्रस्तुत किया है, लूट खसोट, दोहन, वो और किसी पुस्तक में हमें इतिहास की ऐसा सत्य विवरण देखने को नहीं मिला है। ऐसा प्रमाणिक, ऐसी प्रमाणिक रचना, आँखों देखा विवरण हमारे इतिहासकारों की नज़र से कैसे छूट गई या छोड़ दी गई, ये एक विचार का विषय है जिस पे मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारे मंचासीन विचारक आगे प्रकाश डालेंगे। इस पुस्तक में आप जो, अगर आपने इस पुस्तक को नहीं पढ़ा है तो ये एक पढ़ने वाली पुस्तक है। और सबसे बड़ी बात कि अब तक हमारे पाठ्यक्रम में हमें जो भी पढ़ाया गया है उसमें हमने ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में तो बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन अगर आपको, आज भी हम पढ़ ही रहे हैं, लेकिन अगर आपको magnitude of atrocities inflicted on Indians, अर्थात ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों पे किए गए अत्याचारों का विवरण, उसका जायज़ा लेना है, तो यह पुस्तक आपको ज़रूर ज़रूर पढ़नी चाहिए, सबको पढ़नी चाहिए।
इस पुस्तक की खास बात एक ये है कि इसमें will Durant ने कहीं भी अपने विचार थोपने की कोशिश नहीं करी है। उन्होंने अपने इस पुस्तक लेखन में बहुत ही जर्नलिस्टिक अप्रोच अपनाया है और आंकड़ों, तथ्यों और साक्ष्यों के माध्यम से वह अपनी बात रखते हैं, उसको साबित करते हैं और इतिहास मतलब उन्होंने ब्रिटिश सरकार का पूरा एकदम कहते हैं ना कि पोल खोल के रख दी है इस किताब में। वो उसमें साबित करते हैं और हमारे इतिहासकारों के लिए उन्होंने एक पुनर्विचार और पुनर्लेखन का एक मार्ग खोला है। क्योंकि मैंने इसका अनुवाद किया है तो मैं सोचती हूँ कि इसकी भाषा पे मैं ज़रूर प्रकाश डालूँ। मुझे ऐसा लगता है कि अब तक ये पुस्तक अगर हिंदी में नहीं आ पाई थी, नहीं आ पाई तो उसका एक अहम कारण ये था कि will Durant बहुत भावुक व्यक्ति थे। वो जब लिखना शुरू करते थे तो उन्हें शायद खुद भी ध्यान नहीं रहता था कि वो वाक्य कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ ख़त्म हो रहा है। उनके वाक्य इतने लंबे लंबे हैं कि एक पृष्ठ से शुरू होते हैं तो दूसरे पृष्ठ पे जाके ख़त्म होते हैं। ऐसे में अनुवाद कठिन ही नहीं है, बल्कि एक चुनौती भी है, क्योंकि अगर आप उन वाक्यों को तोड़कर अनुवाद करने की कोशिश करते हैं तो जो उस टेक्स्ट का एक जो वास्तविक फील है, जो एक वास्तविक भाव प्रवणता है, उसका जो एक फ्लेवर है, वो शायद नष्ट हो जाता है, वो बाधित होता है। मैंने ऐसा नहीं किया है। मैंने कोशिश की है कि उन्होंने जैसे सेंटेंसेस रखे हैं, मैं उनको उसी तर्ज पर अनुवाद करूँ और वो भी सरलतम शब्द में। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि कल को अगर हमारे शिक्षाविद इस पुस्तक को कभी पाठ्यक्रम में शामिल करने का विचार करते हैं तो हिंदी की पुस्तक जो है वो आगे आए और हिंदी ज़्यादा सरल भी है इसकी, इसको समझने में कंपैरेटिवली जो इंग्लिश का उनका किताब है वो हिंदी के मुकाबले थोड़ा कठिन है, क्योंकि उनकी भाषा थोड़ी बहुत घुमावदार है, पेचीदी है और कटाक्षपूर्ण होने के साथ उनके लिखने का जो एक शैली है वो सेंटेंसेस के बीच में से कहते हैं ना in between the lines read करना, वो जो संकेत देते हैं भाषाओं में उसको वो समझने के लिए बार बार पढ़ना पड़ता है। ये हिंदी में ये कठिनाई नहीं आएगी, क्योंकि मैंने कोशिश करी है कि इसको एकदम सरल भाषा में, प्रांजल भाषा में और बोधगम्य भाषा में प्रस्तुत करूँ। इसमें मुझे कितनी सफलता मिली ये हमारे विचारक लोग बताएंगे और जिन लोगों ने पुस्तक पढ़ी है वो लोग बताएंगे।
मंच पे बैठे जितने भी हमारे विद्वान हैं, उन सब के ज्ञान के आगे मेरा कद बहुत छोटा है। इसलिए मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए उनको ज़्यादा बोलने का समय देना चाहूँगी, लेकिन मैं अपने वक्तव्य का अंत करूँगी एक छोटे से उद्धरण के साथ जो इस पुस्तक से मैंने लिया है और जिसे उस समय ब्रिटिश नौसेना की पुत्री मैडलिन स्लेड, जिन्हें आप मीरा बहन के नाम से जानते हैं, उन्होंने यंग इंडिया में इसको रिपोर्ट किया था। मैं ड्रेन ऑफ वेल्थ पर कोई टिप्पणी नहीं करूँगी, ना ही उसका कोई उद्धरण दूँगी, क्योंकि वो हम अभी तक पढ़ रहे हैं। यह उद्धरण उस अमानवीय पक्ष को दर्शाएगा जो ब्रिटिश लोग उस टाइम कर रहे थे। कोट, इन दिनों जब प्राधिकारी और प्रशासन वाइट हाउस और, क्षमा कीजिएगा मैं अपना चश्मा जरा ले लूँ। सर, पढ़ने लिखने वालों को होती है। इन दिनों जब प्राधिकारी और प्रशासन वाइट हॉल में शिमला में पुलिस के कारनामों का गुणगान करते थकते नहीं रहे, तो मैंने सोचा कि मैं स्वयं धरासन जाकर परिस्थितियों का जायज़ा लूँ। ये मीरा बहन बोल रही हैं। सत्याग्रहियों की स्थिति का और करीब से जायज़ा लेने के लिए तथा इनकी चोट के विषय में डॉक्टरों का क्या कहना है, यह जानने के लिए मैं कमरों में घूम घूम कर देखने लगी। उनकी स्थिति देखकर मेरे पेट में बल पड़ गए और मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वे बहादुर सत्याग्रही जो कुछ क्षण पहले निहत्थे अहिंसा का प्रण लिए मैदान में इन पुलिस वालों के सामने बहादुरी से डटे हुए थे, अब यहाँ मेरे सामने सर से पांव तक शत विशत टूटे फूटे बेसुध से पड़े थे। इनमें से एक व्यक्ति ऐसा था जिसके कंधे और कोहले मार मार कर पुलिस के द्वारा तोड़ दिए गए थे और वह ना तो अपनी पीठ के बल लेट पा रहा था, ना ही टूटे कंधों और हाथों के साथ घूम कर बैठ पा रहा था। इनमें से एक अन्य जिसकी पसलियां बुरी तरह से टूट चुकी थीं, सांस लेने के लिए छटपटा रहा था। इन्हीं के बदल में बगल में एक लंबा चौड़ा मुसलमान असहाय पीड़ा से करा रहा था। उसकी स्थिति देखते हुए मैंने डॉक्टरों से पूछा, इसे यह चोट कैसे लगी है? उनका कहना था, इसे बहुत बेरहमी से पीटा गया है और पेट में घूंसे मारे गए हैं और दाएं पैर को भी तोड़ दिया गया है। इसके गुप्तांगों पर भी पुलिस द्वारा बहुत क्रूरता से वार किया गया है। हम ऊपर गए, जहाँ से मिली जुली कराहने की और आवाज़ें आ रही थीं। वहाँ एक युवा दर्द से तड़प रहा था। वह अपना पेट दबाकर बैठा हुआ था और बीच बीच में सहसा उठते दर्द से तड़प कर वह इस प्रकार उठ बैठता था जैसे वह पीड़ा से पागल हो जाएगा। डॉक्टर ने बताया कि उसे पेट में बुरी तरह से चोट पहुंचाई गई है। यह चोट इतनी जानलेवा थी।
इस पुस्तक की अनुवादिका सुश्री अंशु, कलानिधि विभाग के प्रमुख प्रोफेसर रमेश चंद्र गौर जी, इस पुस्तक माधव भान जी, इस सभागार में उपस्थित सभी सम्माननीय देवियों और सज्जनों, Will Durant की अत्यंत चर्चित और प्रसिद्ध पुस्तक का पहली बार हिंदी में अनुवाद हम सबके सामने प्रस्तुत हो रहा है। जैसा कि अंशु गुप्ता जी ने अपने वक्तव्य में भी कहा, और ये हम सब के लिए निश्चित तौर पर बहुत आश्चर्य की बात है कि इस पुस्तक का अनुवाद के पचहत्तर वर्ष बाद हो रहा है। ये हम सबके लिए दुख का विषय है। जिन लोगों को ये Will Durant की पुस्तक पढ़ने का अवसर प्राप्त हुआ है, उन्होंने इसकी भूमिका अवश्य पढ़ी होगी कि कौन सी बात। और ये एक तरह का निष्पक्ष विश्लेषण इसलिए है कि, कि वो तो अमेरिकी नागरिक थे, वो कोई ब्रिटिश नागरिक नहीं थे, और इसलिए उन्होंने पूरा निष्पक्ष विश्लेषण कि किस तरह से भारत का दोहन हुआ है, भारत की संपदा का दोहन हुआ है, भारत के व्यक्तियों का शोषण हुआ है, ये सारी बातें लिखी हैं। और जब उन्होंने ये बातें लिखी हैं तो वो ये कहने से नहीं चूके हैं कि हम सबको भारत का ऋणी होना चाहिए, क्योंकि भारत सिर्फ दक्षिण एशिया का ही गुरु नहीं है, वो समूचे विश्व की सभ्यता और संस्कृतियों का गुरु है। उन्होंने ये भी लिखा है कि संस्कृत हम सब की आदि भाषा है और हम सब संस्कृत के भी ऋणी हैं जिन्होंने हमें सभ्यता और संस्कृति के पाठ सिखाए। ये कहने से Will Durant नहीं चूके और उन्होंने अपनी बात पूरी स्पष्टता से लिखी है। बहुत सारे चौंकाने वाली बातें हैं, कुछ एक का जिक्र अभी अंशु जी ने किया है, लेकिन जब आप पुस्तक पढ़ते हैं तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आपको समझ में आता है कि दरअसल जिस अंग्रेजी राज की तारीफ करते करते कुछ भारतीय बुजुर्ग आज भी नहीं थकते, दरअसल उस अंग्रेजी राज की असलियत क्या है। आज भी आपको ऐसा कहने वाले बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, इससे तो बेहतर अंग्रेजी राज था। मैं समझता हूं कि उन तमाम लोगों को ये किताब बार-बार पढ़ाई जानी चाहिए कि इससे तो बेहतर अंग्रेजी राज था। अंशु जी का चूँकि मेरे ऊपर थोड़ा स्नेह रहा और उनकी रचनाओं का मैं प्रशंसक रहा हूँ, वे एक अच्छी कवयित्री भी हैं, तो उन्होंने मुझसे आग्रह किया कि मैं इस पुस्तक की प्रस्तावना लिखूं। तो मैंने इस पुस्तक की प्रस्तावना लिखी है, सात आठ पेज की प्रस्तावना है और भूमिका, सॉरी भूमिका, प्रस्तावना नहीं, भूमिका लिखी है। तो जो भूमिका लिखते समय जो बात मेरे मन में आई थी वो मैं आपके सामने कहना चाहता हूँ। इस बात की मैंने बहुत कोशिश की और मैं अभी भी इस बुद्धिजीवी समाज के सामने उस बात को कहना चाहता हूँ कि अगर मैं गलत हूँ तो मुझे सही किया जाए। मैं पूछने की और खोजने की कोशिश कर रहा था कि भारत स्वतंत्र होने के बाद Will Durant कितनी बार भारत आए, मुझे उसके कोई ठोस आंकड़े नहीं मिले।
तो जिस किताब को अंग्रेज़ी हुकूमत ने बैन किया, जिस किताब को पढ़ने से मना किया, रोक दिया, आज़ादी के बाद वो किताब पब्लिक हुई, लेकिन हमें कभी क्या ऐसा नहीं लगा कि हम will Durant को भी बुलाकर भारत में उनकी बात करवाएँ, लोगों के साथ उनका साक्षात्कार कराएँ। ये भी मैंने खोजने की कोशिश की कि कितने विश्वविद्यालयों में will Durant की इस पुस्तक पर कहीं कोई शोध हुआ है। किसी को पीएचडी मिली हो, किसी को एमफिल मिली हो, किसी को कोई और, लेकिन ऐसे भी संदर्भ नहीं मिलते। चिंता की बात वहाँ है कि हम आज़ादी के 75 साल बाद भी उन सारे तथ्यों को लोगों तक पहुँचाने के लिए, विशेषकर हमारे युवाओं में उस बात को पहुँचाने के लिए, विशेषकर हमारे बुद्धिजीवी समाज में उस बात को पहुँचाने के लिए क्या प्रयास कर रहे हैं। इसलिए इस पुस्तक का स्वागत किया जाना चाहिए क्योंकि ये हिंदी में आई है। Will Durant की लिखने की अपनी एक शैली है, बहुत सारे लोगों को उस उस तरह की अंग्रेज़ी ज़्यादा पढ़ने की आदत नहीं होती, इसलिए बहुत सारी बातें शायद उस तरह से पढ़ी नहीं जा सकती थीं, लेकिन अब वो किताब हिंदी में है और हिंदी में है तो निश्चित तौर पर एक ज़्यादा व्यापक वर्ग के लोग उसे पढ़ सकेंगे, ऐसा अंदाज़ किया जा सकता है। तो हम सबको ये संकल्प लेना चाहिए, कम से कम कोशिश करनी चाहिए कि अब इस किताब को पढ़ के कहीं हमारे अंदर कोई शोध की बात जागती है, कोई शोध की प्रवृत्ति जागती है, तो उस पर शोध किया जाना चाहिए। ऐसे तमाम विषयों पर भी शोध किया जाना चाहिए कि किस तरह से ब्रिटिश हुकूमत ने भारत का आर्थिक रूप से शोषण किया है, किस तरह से सोने की चिड़िया कहा जाने वाला देश शनैः शनैः इस तरह लुटता चला गया कि जब भारत स्वतंत्र हुआ तो वो उतना समृद्ध और उतना संपन्न नहीं रहा जैसा वो उससे सौ वर्ष पहले था। एक सवाल निश्चित तौर पर हम सबके भी मन में आता है कि बहुत सारे विदेशी भारत आए, व्यापार की दृष्टि से आए, फिर भारत के ऊपर आक्रमण करने आए, तो निश्चित तौर पर हमारे पास वो संपदा होगी जिसे लूटने के लिए कोई आया था। तो वो सारी संपदा फिर गई कहाँ और क्यों, और कैसे अंग्रेजी हुकूमत के लोगों ने हमारी तमाम संपदा को धीरे-धीरे ब्रिटेन के हवाले कर दिया। आज भी जब आप देखते हैं कि कुछ बड़ी प्राचीन महत्वपूर्ण मूर्तियाँ हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रयास से भारत लौटती हैं, अगर आप उसका इतिहास देखें तो आपको मालूम पड़ता है कि वो अब कब, कहाँ और कैसे विदेश में चली गई। और विदेश में जाने के बाद भी 60-70 साल तक हमने उसकी कोई सुध नहीं ली। अभी जब आज़ादी के 75 वर्ष पर माननीय प्रधानमंत्री जी लाल किले से अपना उद्बोधन दे रहे थे तो उन्होंने पाँच प्रणों की बात कही है। उसमें से एक महत्वपूर्ण प्रण है अपनी धरोहर के बारे में सचेत होना, संकल्पित होना।
अक्सर लोग इतिहास के अध्ययन को, आपने भी कहा मुझे इतिहास से बहुत डर लगता है, अक्सर लोग इतिहास के अध्ययन को बहुत गंभीरता से नहीं लेते। लेकिन अगर हम इतिहास को सही ढंग से नहीं पढ़ेंगे, नहीं जानेंगे, तो हम भविष्य का सृजन नहीं कर सकते, इस बात को आप जान लीजिए। और इसीलिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने आपसे वो प्रण लेने को कहा है कि हम धरोहर की संरक्षण करेंगे, अपने इतिहास का संरक्षण करेंगे, अपने अतीत को जानने की कोशिश करेंगे और अतीत के वैभव को समझने की कोशिश करेंगे। Will Durant की ये जो पुस्तक है, जिसका अंशु जी ने अनुवाद किया है, वो हमें उस अतीत के वैभव का आपको एक तरह से एक दृष्टांत प्रस्तुत करती है। ये पुस्तक हम सब के बीच अवश्य पढ़ी जानी चाहिए। मैं अनुवादक के तौर पर अंशु जी को बधाई देता हूँ कि उन्होंने ये श्रम साध्य कार्य किया है, क्योंकि अक्सर जब व्यक्ति अनुवाद करता है तो उसको श्रेय कम प्राप्त होता है, सारा श्रेय कृति का मूल लेखक को जाता है। अगर कोई गलतियाँ होती हैं तो वो सब अनुवादक के पाले में जाती हैं। तो इसलिए ये अनुवादक का कार्य जो है वो बहुत ही दुष्कर होता है। इसके बावजूद उन्होंने इस अनुवाद के कार्य को किया है, इसके लिए उनकी प्रशंसा की जानी चाहिए। और निश्चित तौर पर बहुत अच्छी भाषा में, बहुत सहज भाषा में उन्होंने ये अनुवाद का कार्य किया है। इसके साथ ही इसके प्रकाशक माधव जी को भी, रे माधव आर्ट्स को भी बधाई दी जानी चाहिए, क्योंकि ऐसी पुस्तकों का प्रकाशन निश्चित तौर पर कठिन काम है, मेहनत का काम है और मेहनत से ज़्यादा हिम्मत का काम है। जबकि एक तरह ये फिलॉसफी चलती है कि आजकल कौन पढ़ता है, दूसरी फिलॉसफी चलती है कि आजकल खरीद कर कौन पढ़ता है। और हिंदी के पुस्तकों के बारे में तो ये और भी अधिक दुखदाई बात है कि लोग अपेक्षा करते हैं कि आप अपनी हिंदी में लिखी हुई किताब भेंट करें। ऐसे समय में कोई प्रकाशक अगर हिंदी की किताब निकाल रहा है तो वो निश्चित तौर पर बहुत हिम्मत का काम है और इस हिम्मत के लिए श्री माधव भान जी को बधाई दी जानी चाहिए। लेकिन सिर्फ बधाई देने से काम नहीं चलेगा। हमें यहाँ ये भी संकल्प लेना होगा कि ये किताब हम किसी से भेंट में प्राप्त करके न पढ़ें, खरीद कर पढ़ने की कोशिश करें। अगर हम खरीद कर पुस्तक पढ़ेंगे तभी ऐसी पुस्तकें और अधिक प्रकाशित करने का हौसला प्रकाशक का बनेगा। हाँ, माधव भान जी से ये ज़रूर कह सकते हैं कि इसकी कीमत थोड़ी कम कर देंगे तो हम सब में भी खरीदने की ज़्यादा हिम्मत आ जाएगी। बहुत अच्छा प्रकाशन है, बहुत सुरुचिपूर्ण ढंग से उन्होंने ये किताब छापी है और हम सबको इस किताब को हाथ में लेकर रखने का भी एक आनंद प्राप्त होगा। इस आयोजन के बारे में एक चीज़ और कहना चाहता हूँ। जब इस आयोजन की परिकल्पना की थी, माननीय डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी से चर्चा हुई थी और उन्होंने कहा था कि इस किताब का अच्छा लोकार्पण होना चाहिए और इसके ऊपर अच्छी चर्चा होनी चाहिए। तो हमने भी उनके साथ बालहट में ये कह दिया कि ये तो तभी संभव होगा जब आप इस कार्यक्रम के लिए तारीख देंगे।
<laughs> और ये बात आज से लगभग चार महीने पहले तय हो गई थी कि जब भी होगा, डॉक्टर साहब का समय हमको प्राप्त होगा। फिर बाद में हम सब जानते हैं मई जून के महीने में वर्ग के कारण उनकी व्यस्तता बहुत ज़्यादा रहती है। लेकिन वो मेरे लिए बहुत सुखद दिन था जब एक दिन उनका ही फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि हम अगस्त में इस कार्यक्रम को करेंगे। तो मैं डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि इस किताब को निश्चित तौर पर हम सबको, हम सब के सामने सही परिप्रेक्ष्य में प्रस्तुत करने के लिए डॉक्टर साहब जैसा समर्थ और विद्वान व्यक्ति ही हमारे बीच उपस्थित होना चाहिए था। वे आज हमारे बीच हैं। उनकी उपस्थिति को प्रणाम करते हुए मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ।
धन्यवाद श्री आपका। यूँ ही नहीं बारिशें समुद्रों में होती, यूँ ही नहीं बारिशें समुद्रों में होती, कहीं किसी की आँखें डबडबाई होंगी। आपकी ज़्यादा धैर्य की परीक्षा नहीं ले रहे, समय है पुस्तक लोकार्पण का। मैं अपने सहयोगियों से आग्रह करती हूँ कि वे पुस्तकें मंच पर लाएँ। तालियों की गूंज कम नहीं होनी चाहिए। बातें करो पुस्तकों से अपने मन को खोल, ये देती संगीत को सन्नाटों में घोल। अब तक हुए विकास के सारे पन्ने खोल, चुप रह कर भी पुस्तकें कितना देती बोल। आभार आप सभी का करतल ध्वनि के लिए। मंचासीन प्रोफेसर योगेश सिंह जी से अब मैं आग्रह करूँगी, यह दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति पद को सुशोभित कर रहे हैं। आप एक शिक्षाविद निर्णायक नेता हैं। अपने बहुकृतिक सृजन नेतृत्व की गुणवत्ता, बोधगम्यता और तार्किक सोच के लिए और प्रशासनिक कौशल क्षमता के लिए देशव्यापी पहचान बना चुके हैं।
नमस्कार। आज पुस्तक का लोकार्पण कार्यक्रम है द केस फ़ॉर इंडिया, जिसको will Durant साहब ने लिखा, अभी सबने बात करी और उसका लोकार्पण हुआ। और अंशु गुप्ता जी ने उसका अनुवाद किया हम सबके लिए ताकि ये सहज रूप से हम सबको उपलब्ध हो। आज के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी, जो एक प्रसिद्ध विचारक हैं और बहुत लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने का काम करते हैं, वो यहाँ पर हैं और उनके, उनका एक मार्गदर्शन सबको रहेगा। ये भी एक पुस्तक के लिए और मैं समझता हूँ कि जो पुस्तक का कंटेंट है उसके लिए एक बहुत अच्छी बात है। श्री राम बहादुर राय जी, अध्यक्ष इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र, प्रोफेसर सच्चिदानंद जोशी, प्रोफेसर रमेश चंद्र गौड़ और आज इस सभागार में बैठे सभी लोग जो इस, जो कि पुस्तकों को पढ़ना पसंद करते हैं और पुस्तकों के बारे में एक राय रखते हैं, ऐसे सभी मेरे भाइयों और बहनों। सबसे अच्छी बात तो इसमें यह है कि ये एक अमेरिकी ने लिखी है, तो अपने को चिंता करने की कोई बात नहीं है। जो अच्छा खराब है उसके ऊपर आसानी से डाला जा सकता है, ये एक अच्छी बात है इसमें। और दूसरी बात यह कि 1930 में आई, जब कोई चीज़ 1930 में आई है तो आज तो बहुत सारे साल हो गए, तो आज की परिस्थिति में इस पुस्तक को समझने की आवश्यकता नहीं है। हमको 1930 में ही जाना पड़ेगा इसको समझने के लिए, और तभी हम इसके सही कंटेक्स्ट को समझ पाएंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि 1930 में कांग्रेस ने पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग की, वो तब तक हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद की बहुत सारी घटनाएं नहीं हुई थी और भारत आज़ाद नहीं हुआ था। ये भी जब हम पढ़ेंगे तो हमको ध्यान में रखते हुए पढ़ेंगे तो हमें अंदाज़ा लगेगा। और एक ये एक अमेरिकी इतिहासकार जो है वो भारत के बारे में क्या सोचता है, क्या लिखता है और क्या देखता है, उसने जो देखा लिखने का प्रयास किया। वो सही बात है कि सच्चिदानंद जोशी साहब ने बहुत सही कहा कि वो आए तो किसी और काम के लिए थे, लेकिन यहाँ की दुर्दशा को देखकर दूसरे काम में लग गए और उस दुर्दशा को लिखने का उन्होंने काम किया। एक विदेशी का दृष्टिकोण है, अमेरिकी का दृष्टिकोण है, और अंशु गुप्ता जी ने एक अच्छा काम किया कि उसको हिंदी में उसका ट्रांसलेट किया है ताकि आम जनमानस तक ये पहुंचे और हम नए संदर्भों में उस समय के संघर्ष को देख सकें। तो लेखक मार्मिक था ऐसा बताया अंशु गुप्ता जी ने, सही बात है। मैं एक उनका एक सेंटेंस कोट कर रहा हूं जो उन्होंने लिखा कि पृथ्वी पर शायद ही ऐसा कोई देश होगा जहां ऐसा दृश्य देखने को मिलता है जो कि मैंने भारत में देखा। कोई सरकार अपनी जनता के साथ इस हद तक क्रूर हो सकती है, कैसे अत्याचार कर सकती है। और उन अत्याचारों को जब उन्होंने देखा, जिनके साथ हुए उनसे बातचीत करी, तो उनको लगा कि इंग्लैंड ने बहुत अच्छा नहीं किया है और उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। और डेढ़ सौ साल तक अंग्रेजों ने भारत को लूटा।
तो उन्होंने लिखा कि मुझे आप अनुमति दें कि मैं भारत के लिए आवाज़ उठा सकूँ, भारत का पक्ष रख सकूँ। और यदि मेरी इस किताब के कारण से, मेरे लिखने से कुछ और आवाज़ें यदि भारत के पक्ष में आती हैं तो मैं समझूँगा कि मेरी मेहनत पूरी हुई और उसमें मेरी अपनी एक भारत के लिए भूमिका होगी, ऐसा उन्होंने लिखा। और लिखा कि मेरा परिश्रम भी सफल होगा, भारत की मदद करने से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है। तो मेरा ये अटेम्प्ट जो है वो भारत की मदद करने के लिए है, ये जो संघर्ष चल रहा है उसमें अपनी तरह से सहायता करने के लिए उन्होंने लिखा। ब्रिटिशर्स ने जैसा बताया भी गया कि ब्रिटिशर्स ने बुक को बैन कर दिया, उनको करना ही था क्योंकि उनके बारे में बहुत अच्छा नहीं लिखा कि उस समय की परिस्थिति के बारे में। और अब जब ट्रांसलेशन अंशु गुप्ता जी ने आई है तो मैं हृदय से उनका आभार व्यक्त करता हूँ कि मुझे तो उस समय इससे पहले नाम भी मालूम नहीं था। जब मैं किताब को इस वीकेंड पे पढ़ने बैठा तो मुझे लगा बहुत अच्छे तरीके से आपने लिखा, आपकी, आपका बहुत बहुत आभार। पर ना प्रश्न मेरे मन में हमेशा आता है, इससे थोड़ा बड़ा आता है। भारत पे अत्याचार हुआ, बहुत थोड़े से लोग थे वो, उन्होंने इतना सारा अत्याचार किया कि अमेरिका, अमेरिकी ने तो लिखा लेकिन हमने तो भुगता उसको। तो कई बार मन में प्रश्न आता है कि ये पाँच हजार साल की सभ्यता, ज्ञान की सभ्यता, संस्कार की सभ्यता, विचार की सभ्यता, एक बहुत अच्छे इंसान बनाने की सभ्यता, सोने की चिड़िया जैसे सच्चिदानंद जी ने बताया वैसी सभ्यता, सब पे उपकार करने वाली सभ्यता, 36% का जीडीपी रखने वाली 1800 साल तक ऐसी सभ्यता, अमीर सभ्यता, आर्थिक दृष्टि से संपन्न सभ्यता, और 700-800 साल गुलाम रही है। अमेरिकी ने लिखा क्या, उसने तो जो देखा वो लिख दिया, लेकिन सवाल तो यह है कि इतने साल गुलाम रही, क्या उस पर, उस पर तो अमेरिका ने तो चर्चा नहीं करनी थी, तो इस पुस्तक में तो उसकी कोई चर्चा नहीं है कि हम गुलाम हो क्यों गए और गुलाम होने के बाद में इतने बरस तक हमारी गुलामी कैसे चल गई। तो 1930 में जब will Durant ने इसका वर्णन कर रहे हैं तो ऐसा लगता है कि आखिर ये दशा हमारी ऐसी हो क्यों गई। हम कह सकते हैं आसानी से कि अंग्रेजों ने कर दी, और आसानी से कह सकते हैं 700 साल की गुलामी थी और जो शासक रहे उन्होंने कर दी, पर क्यों कर दी ये एक बात है, क्योंकि अंग्रेजों ने तो भारत के मनोबल को तोड़ने का काम किया। वो तो देखिए, कभी भी कोई भी सभ्यता गुलाम होती है तो उसके मनोबल को तोड़ने पे काम होता ही है। बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं, कुछ इन्होंने लिखे हैं कि एक कलकत्ता के अंदर बंगाल क्लब था और वहाँ पे भारत के लोगों को जाने की आज़ादी नहीं थी। आप वहाँ पर सफाई करने के लिए जा सकते थे, खाना बनाने के लिए जा सकते थे, लेकिन आप उसके मेंबर नहीं हो सकते थे। और लिखा भी होता था कि भारत के लोग अंदर नहीं आ सकते। उसकी क्या आवश्यकता थी? आवश्यकता ये थी कि आपके मनोबल को तोड़ना कि आप किसी लायक नहीं हो, हम आप पे राज करते हैं। जब थोड़े से लोगों ने राज करना है, कभी भी ब्रिटिशर्स एक लाख से ज़्यादा तो थे नहीं, एक लाख से कम थे और इतने सारे बड़े लोगों पर राज किया, तो इसका मतलब यह है कि उस मनोबल को जो तोड़ा, ऐसे बहुत एग्जाम्पल मिलेंगे होटल्स में, क्लब्स में, कि भारत के लोग वहाँ नहीं जा सकते थे। और विवेकानंद जी ने इस पर बहुत कहा है कि अगर भारत को लोगों को अपना मन को पक्का करना चाहिए, उस मनोबल को जो तोड़ा और वो जो टूटा, तो मुझे लगता है कि टूटा ही रह गया। उस मनोबल को बढ़ाने पे बहुत काम देश में हुआ नहीं, आज़ादी के बाद भी कम हुआ उस पर काम। पर अब समय है, पचहत्तर साल की आज़ादी हुई तो हमको सोचना चाहिए, क्योंकि जब आर्थिक दृष्टि से आप मजबूत हैं, उसके बाद आपकी इतनी पिटाई होती है, तो कहीं ना कहीं कोई तो गंभीर समस्या रही होगी ना समाज के अंदर, देश के अंदर, काल के अंदर, लोगों के अंदर, राजा के अंदर, प्रजा के अंदर, सबके अंदर कुछ तो रहा होगा। क्या इस पर हम गंभीरता से विचार करने को तैयार हैं क्या? और अगर हम विचार करेंगे, अब देखिए भारत का जो जीडीपी था सिक्स, जैसा कि सिक्स सेंचुरी बीसी से लेके तेरह सेंचुरी तक 1800 साल तक 36 परसेंट था, और 1600 में ब्रिटिश इंडिया, ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी बनी, ये बनी थी इकतीस दिसंबर 1599 को। तो 1600 में उस समय भी भारत का जीडीपी करीब 23 परसेंट था, और हम 1818 परसेंट संसार की जनसंख्या है, उस समय 20 परसेंट थे हम, आज 18 परसेंट है। तो हमारा जीडीपी 18 परसेंट या 20 परसेंट अगर है तो हमारा शेयर भी 20 परसेंट होना चाहिए हर चीज़ में। और लेकिन आज हम तीन या चार पे संघर्ष कर रहे हैं। 1840 में 16 परसेंट था, उन्नीस में 2.5 परसेंट था, उन्नीस सौ अट्ठानवे में 1.34 परसेंट और 18 में 3.17 परसेंट। अमेरिका का 1840 में 2 परसेंट था, आज 21 परसेंट है, संसार में सबसे ज़्यादा है। मैं बात जो कहना चाह रहा हूँ वो ये कहना चाह रहा हूँ, आर्थिक दृष्टि से भी मजबूत थे, क्योंकि 16 परसेंट तो 1600 तक था ही ना, तो भी हम उसको संभाल के नहीं रख पाए। और 1900 से 1950 तक जब ब्रिटिशर्स ने सबसे ज़्यादा अत्याचार चल रहे थे और ये किताब लिखी गई, 1900 से 1950 तक भारत की ग्रोथ रेट ज़ीरो परसेंट थी। किसी देश की ग्रोथ रेट यदि ज़ीरो परसेंट है तो राजा तो उसका आतताई है ही, उसने उस पर न करके और तरीके से चीज़ों को आगे लेकर गया। तो ऐसा भारत क्यों गुलाम हुआ, ये बुक मन जब पढ़ते हैं ना तो मन में बहुत प्रश्न आते हैं, और उस प्रश्न को पे आंसर हमें खोजने की कोशिश मन करता तो है, पर हमें अभी एक सिस्टमैटिक उसको खोजने की कोशिश करनी चाहिए। बहुत साधारण सी बात है कि भारत राजनीतिक रूप से कमज़ोर था। भारत राजा लड़ते थे आपस में, दुश्मन का वो नहीं करते थे, टेक्नोलॉजी की कमी हो गई और हम छोटे छोटे, लेकिन ऐसा थोड़ी है, चौदह आप सात सौ आठ सौ साल तक आपको बीस बीस हज़ार पचास हज़ार लोगों ने हरा दिया। तो ये जो इतने साल चला तो उस कारण से राजनीतिक रूप से कमज़ोर हुआ। अब हम बोल रहे हैं कि शिक्षा जो है ब्रिटिशर्स ने हमारी ख़राब कर दी, बिल्कुल सही बात है, उन्होंने ख़राब कर दी। अब उस पर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है, कुछ काम कर रहे हैं और अच्छा होगा। पिचहत्तर साल में कुछ अच्छा हुआ, अब और ज़्यादा अच्छा होगा, अगले पच्चीस वर्ष में बहुत अच्छा होगा देश के साथ में, ऐसा हम सबका विश्वास है। लेकिन जब उन्होंने उसको तोड़ दिया सारे सिस्टम को, डेढ़ सौ साल में ख़त्म कर दिया और वो वो आर्थिक दृष्टि से भी टूटता है, जब आदमी टूटता है तो। और ऐसा ही इसी कारण से, और उसी समय 1914 में भारत भारती लिखी मैथिली शरण गुप्त ने। वो भी सिमिलर चीज़ पे बात करते हैं जब कहते हैं कि सबसे प्रथम कर्तव्य है शिक्षा बढ़ाना देश में। सबसे प्रथम कर्तव्य है शिक्षा बढ़ाना देश में। शिक्षा बिना ही पढ़ रहे आज हम कलेश में। शिक्षा बिना कोई कभी बनता नहीं सुपात्र है। शिक्षा बिना कल्याण की आशा दुराशा मात्र है। तो उस शिक्षा पर अटैक किया, मनोबल पे अटैक किया और उससे बाहर आज देश को आना भी है, देश आ भी रहा है। ये एक बात है। लेकिन जब मैं इसको पढ़ रहा था ना ड्यूरेंट साहब को, आपने ट्रांसलेशन किया, उन्होंने लिखा कि मैं इंग्लैंड वालों के साथ भी न्याय करना चाहता हूँ। लेकिन जब वो न्याय करने गए ना, वहाँ उन्होंने सच को देखना छोड़ दिया। मैं उनकी वहाँ से मेरी असहमति शुरू होती है उनके साथ में। उन्होंने भारत के बारे में हमारी दुर्दशा तो ठीक से लपेट के लिख दी, ऐसा ऐसा हमारे साथ हुआ, बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन जब इंग्लैंड का पक्ष रखने लगे तो वो इतने ज़्यादा इंग्लैंड के फेवर में हो गए, वहाँ पर मेरे मन को लगा कि ये ज़्यादा हो गया, इतनी आवश्यकता नहीं थी उनको इंग्लैंड वालों के लिए करने की, क्योंकि उन्होंने इतना मजबूती से रखा। जबकि अठारह सौ सत्तावन में जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ, इंग्लैंड ने सारा खर्चा हमारे ऊपर डाल दिया। उसके बाद फौज का छः महीने पहले से लेकर छः महीने बाद तक का सारा खर्चा हमारे ऊपर डाला। और उन्होंने लिखते हैं, ड्यूरेंट साहब ने लिखा है कि भारत के लोग अपनी रक्षा करने का सामर्थ्य नहीं रखते। अब देखिए, उस समय तो कह दिया था, हम कहने की स्थिति में नहीं थे, आज तो हम सामर्थ्य रखते हैं भारत की रक्षा करने का। आज इस परिस्थिति से तो हम बाहर आ गए हैं, इंग्लैंड तो क्या अच्छे अच्छों की हिम्मत नहीं कि भारत के सामर्थ्य को चुनौती दे सके। तो भारत ने एक चीज़ तो अचीव कर ली, 1930 में उन्होंने लिखा था, आज 2022 में उन्होंने जब भारत के सामर्थ्य को चैलेंज किया तो आज हमने उससे हम ऊपर उठे हैं। ये एक मैं समझता हूँ हम सब के लिए बहुत गर्व और सम्मान की बात है। दूसरा, उन्होंने कहा कि इंग्लैंड अगर भारत पे कब्जा नहीं करता, देखिए कितना अच्छा हुआ इंग्लैंड ने भारत पे कब्जा कर लिया। अगर इंग्लैंड भारत पे कब्जा नहीं करता तो फ्रांस कर लेता, पुर्तगाल कर लेता, हॉलैंड कर लेता, पता नहीं भैया उस समय कर भी सकते होंगे, ठीक बात है। लेकिन उसको जिस तरह से उन्होंने लिखा, पर आज नहीं कर सकता कोई कब्जा, वो उस समय का ठीक है कि 1930 का, तो उन्होंने लिखा कि इन सब लोगों में से कोई भी देश भारत पे कब्जा कर लेता। एक अच्छी सिविलाइज सोसाइटी इंग्लैंड ब्रिटेन ने भारत पे कब्जा किया, भारत को इसमें गर्व लेना चाहिए। अरे हमारे लिए शर्म की बात थी, गर्व कहाँ से लेंगे इसके अंदर। तो ड्यूरेंट साहब का एक थोड़ा मुझे लगा कि वो उस तरफ भी चले गए कि ज़्यादा, और उन्होंने लिखा कि भारत का ये सौभाग्य है कि ब्रिटिशर्स ने कब्जा किया इस देश पे। अरे कब्जा करना सौभाग्य हो कैसे सकता है, किसी ने भी किया हो किसी भी देश के ऊपर। लेकिन उन्होंने, उनकी अपनी सोच रही, उन्होंने लिखा, लेकिन अंशु गुप्ता जी ने बहुत अच्छे से उसको लिखा है, मार्मिक तरीके से वो सारा इन्होंने लिखा है। और वो लिखते हैं कि ब्रिटिश जो मैनेजमेंट है, ब्रिटिश सिस्टम्स जो है, वो भारत के लिए वरदान है।
अब यहाँ मैं समझता हूँ उन्होंने अति की लिखते हुए कि वो जो सिस्टम्स हैं वो भारत के लिए वरदान हैं। अब रेलवे का उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि रेलवे नहीं आती। अरे रेलवे कैसे नहीं आती? वो तो आती आती, कोई भी राजा होता लेके आता। आप में से मैं नहीं जानता कितने जानते हो, जिस रेलवे लगाने का पाँच गुना खर्चा विश्व में सबसे महँगी रेलवे भारत में ब्रिटिशर्स ने लगाई, पाँच गुना ज़्यादा कॉस्ट पे। अगर वो सौ रुपए की थी तो पाँच सौ रुपये पर किलोमीटर पे हमको लगा के दी उन्होंने रेलवे। तो ऐसी बात नहीं है कि वो कारण उनके खराब जो उन्होंने किया उसका लीपा पोती इससे हो सकती है कि रेलवे से, टेलीग्राफ से, टेलीफोन से। वो तो उस समय की इनोवेशंस हैं। सारे इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में हमारा कोई योगदान नजर नहीं आता क्योंकि हमारे पास नीति बनाने का काम नहीं था, तो हम इंडस्ट्री टू भी मिस कर गए। लेकिन आज ऐसी बात तो नहीं है कि हम मिस कर जाएँगे, तो हमें अंग्रेजों का एहसान मानना चाहिए, ऐसा तो हम नहीं मानने को तैयार हैं। वो कहते थे कि एहसान भारत को मानना चाहिए क्योंकि भारत की तो कोई हस्ती नहीं थी, थोड़े थोड़े लोगों से हारते थे, आगे भी हारते रहे, तो इनकी कोई हस्ती नहीं थी। और यदि वो कहते हैं फर्दर जो कहते हैं कि इंग्लैंड जाएगा तो रूस कब्जा करेगा इस देश पे, इंग्लैंड चला भी गया तो रूस कब्जा कर लेगा। यानी पहले तो वो छोटे छोटे देश हॉलैंड, फ्रांस, रूस करने वाले थे, बाद में रूस हमारे ऊपर कब्जा कर लेगा, ऐसा उनको ड्यूरेंट साहब को 1930 में था। आज वो जहां भी होंगे मैं उनको यही कहना चाहूँगा कि ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, आपका डर तो भय साबित हुआ, आज रूस ने कब्जा नहीं किया ना वो कर सकता है। हम तो किसी पे कब्जा करते नहीं है, ना हमारी कोई ऐसी सोच है। तो और वो कहते हैं कि अंग्रेज गए तो एशिया का समस्त विश्व पर एकाधिपत्य हो जाएगा, तो अंग्रेजों को नहीं जाना चाहिए, अंग्रेजों को इधर ही रहना चाहिए, क्योंकि नहीं तो पूरे यूरोप पे, पूरे अमेरिका पे एशिया के लोगों का आधिपत्य हो जाएगा। ये डर उन्होंने जाहिर किया इस किताब के अंदर। और भारत लोकतंत्र के लिए उपयुक्त नहीं है, ये तो ये तो बात उन, उन्होंने 1930 में कही। उसके बाद में इंडिया इंडिपेंडेंस बिल पर जब बहस हुई तो चर्चिल ने भी ये कही थी कि भारत तो लोकतंत्र के लिए उपयुक्त नहीं है। तो भाई साहब दोनों गलत साबित हो गए। विश्व का सबसे बड़ा प्रभावी लोकतंत्र भारत है, भारत के लोगों ने उसको गलत सिद्ध किया। यह पुस्तक भारत की दुर्दशा का विवरण करती है, लेकिन ब्रिटिशर्स का बचाव जरूरत से ज्यादा करती है। ब्रिटिशर्स का बचाव जरूरत से ज्यादा करती है, इस पर रिसर्च होनी चाहिए। और अंशु गुप्ता जी को ट्रांसलेशन के लिए बधाई, और जो जैसा सच्चिदानंद जी ने कहा ये पुस्तक सबको पढ़नी चाहिए, खरीद के पढ़नी चाहिए, हिंदी को बढ़ाने के लिए भी और जो विचार है उसको बढ़ाने के लिए भी खरीद के पढ़िए, अच्छा अच्छा लगेगा आपको पढ़कर। बाकी इंग्लैंड वाला जो पक्ष है वो आपको भी जब पढ़ेंगे तो लगेगा कि अति अतिशय था, इसकी इतनी आवश्यकता शायद न रही हो। पर मैं फिर कह रहा हूँ,
उनका पक्ष नहीं है।
हाँ
वो इंग्लैंड का पक्ष है, उनका पक्ष नहीं है।
वो इंग्लैंड का पक्ष लिख रहे हैं,
हाँ, इंग्लैंड का लिख रहे, अपना नहीं लिख रहे।
हाँ
This was not his view, his view.
This was the view of England.
हाँ हाँ इंग्लैंड का पक्ष लिख रहे हैं।
उनका कोई दोष नहीं है। वो ये कहते हैं इंग्लैंड ये कहता है।
हाँ ठीक है। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जैसे कोर्ट में एक पक्ष आया, दूसरा पक्ष आया, तो दूसरा पक्ष आया, that is not the view of the जज, लेकिन जजमेंट में लिखा जाता है।
हाँ हाँ ठीक बात है, ठीक बात है, बिल्कुल सही है, ऐसा ही है, ऐसा ही है। पर मेरे मन में जो प्रश्न आए वो मैंने कहे हैं। तो इस पुस्तक को बहुत खरीद के पढ़ना चाहिए और अच्छा रहेगा। भारत का पक्ष उसने मजबूती से रखा है, ये भी सही है बात, बिल्कुल सही बात है। और उसको हम पक्ष को रखने के लिए भी उसको उसको बधाई देते हैं। और अंशु गुप्ता जी, आपने एक अच्छी ट्रांसलेशन करी, आपका बहुत बहुत आभार।
धन्यवाद आपका। लोग सही कहते हैं कि ऐसा लिखो कि लोग शब्द नहीं आपके एहसास को समझें। अब मैं जिस व्यक्तित्व को आमंत्रित कर रही हूँ, वैसे तो आप सभी उनसे परिचित हैं, लेकिन अगर मैं कुछ भी नहीं कहूँगी तो खुद के साथ न्याय भी नहीं करूँगी। आप एक चिंतक, विचारक और भारतीय संस्कृति के संवाहक हैं। आपके कृतित्व और उद्देश्य राष्ट्रीय सेवा और सनातन संस्कृति के साथ साथ समाज के अंतःकरण में प्रेरणा भाव जागृत करते हैं। कोरोना काल की त्रासदी में भी आप सक्रिय रहकर समाज कल्याण के कार्यों में निरंतर संलग्न रहे हैं। मैं आमंत्रित करती हूँ आपको मंच पर आप अपने विचार भी व्यक्त करें और हमें अनुग्रहित करें।
मंच पर विराजमान आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे श्रीमान राम बहादुर राय जी, विशिष्ट अतिथि के रूप में दिल्ली विश्वविद्यालय के हमारे vice chancellor doctor Yogesh Singh ji, doctor Satyanand ji Joshi, श्रीमान रमेश चंद्र जी गौड़ और इस पुस्तक का जिन्होंने अनुवाद किया सुश्री अंशु गुप्ता जी। सभागृह में उपस्थित आदरणीय बंधुओं और बहनों, जिस पुस्तक के संबंध में चर्चा चल रही है कि will Durant ने लिखी पुस्तक यह, तो एक तो यह पुस्तक 1930 में लिखी, नंबर एक। उसके बाद भी अंग्रेजी शासन 17 साल और चला देश में, दो। और यह पुस्तक उन्होंने बहुत कम समय में लिखी है। तो इस पुस्तक में जो मटेरियल है, तो अंग्रेजों के अत्याचार इससे हजार गुना ज्यादा है। उन्होंने सांकेतिक रूप से कुछ बातें लिखी हैं।
और इसलिए ये पुस्तक कोई होलिस्टिक में ऐसा नहीं है। और ऐसी पुस्तकें तब आ भी रही थी। तो हमारे दादा भाई नौरोजी ने किताब लिखी थी poverty and un British rule of British India ये पहले आ चुकी थी। भारत में अंग्रेज़ी राज सुंदरलाल की, ये दो दो वॉल्यूम में अभी भी उपलब्ध, ये पहले आ चुकी थी। उस, इस पुस्तक से ठीक तीन साल पहले एक अमेरिकन राइटर थे जे टी संडरलैंड, उन्होंने भी एक पुस्तक ऐसी लिखी थी, India in bondage, her right to freedom, ये आ चुकी थी। और भी कुछ पुस्तकें आई थी कि भारत का कैसे शोषण और इन ब्रिटिशर्स ने किया है। लेकिन Will Durant का अलग एक उद्देश्य था, सारे दुनिया का एक सिविलाइजेशनल व्यू वे लिख रहे थे। तो लगभग दस वॉल्यूम उनके लगभग तैयार थे। तो प्रारंभ से उनका यह मूड बना था कि दुनिया की सभ्यता की एक एनालिटिकल हिस्ट्री लिखी जाए। वो एनालिटिकल हिस्ट्री का मतलब ऐसा उनके मस्तिष्क में था, मैं गया एक हिस्ट्री लिख दिया, वो नहीं, ये क्यों हुआ ऐसा, इसके पीछे के कारण क्या है, रीजनिंग क्या है। तो वो इसके पहले फ्रेंच और लैटिन के टीचर थे, लेकिन बाद में आगे चल करके फिलोसफी के अच्छे स्कॉलर हो गए, बाद में कॉलम राइटर हो गए। उनके मन में आया तो ये, ये, ये लंबी बड़ी हिस्ट्री दुनिया की लिखने के लिए भी निकल पड़े और ग्यारह वॉल्यूम्स में ये हिस्ट्री लिखी उन्होंने। और सारे दुनिया के पुराने जितने भी सभ्यताएँ थीं सबके बारे में वे लिख रहे थे। एक बायोग्राफी ऑफ सिविलाइजेशन ऐसा उनका एक मूड था। इसमें कला है, कहीं संस्कृति है, कहीं फिलोसफी है, हिस्ट्री है, इकोनॉमी है, सोशल एस्पेक्ट्स हैं, वो सब चीज लिखते थे वहां के बारे में। और इसलिए थोड़ा भी डिटेल में और थोड़ा डीप जाते थे। जब फ्रांस फ्रांस के बारे में लिखना शुरू किया तो उन्होंने रूसो को बहुत गहरा पढ़ा और रूसो रेवोल्यूशन इसके ऊपर उन्होंने लिखा फिर, और इसी पर उनको एक पुलित्जर प्राइज भी मिला। नेपोलियन को नहीं लिखा, नेपोलियन की एज कैसी है, उस एज में क्या परिस्थितियाँ हैं नेपोलियन के चारों तरफ। तो डार्विन को लिखा तो डार्विन का एज कैसा है, उस एज में क्या क्या चल रहा है दुनिया में, वो डार्विन को अफेक्ट करता है। आइंस्टीन का एज लिखा, एज ऑफ आइंस्टाइन, तो उनका एक व्यू रहता था।
और वो होलिस्टिक अप्रोच के साथ वहाँ का सिविलाइजेशन उस समय के बारे में वो लिखते थे गहराई से जाकर के। ये उनका विशेष एक इंटरेस्ट का विषय रहता था। उसी संदर्भ में वे भारत में आए थे। लेकिन भारत आए जब यहाँ का अध्ययन शुरू किया उन्होंने तो उनको आश्चर्य इस बात का हुआ जो गहराई से देखने लगे कि भारत कैसा है, कब से है, कितना पुराना देश है। तो एक और तो जहाँ जाते थे वहीं गरीबी, भयंकर, भुखमरी, अशिक्षा, ये देखने को मिलता था। लेकिन साथ ही साथ ये भी सुनने को मिलता था, अरे भाई ये 500 साल 800, 1000, 2000, 3000 साल पहले ये देश तो थोड़ा भिन्न था। तो ऐसा देश ऐसा कैसे बना, इसका जिम्मेदार कौन है? इस पर उनकी अभिरुचि गहरी होती चली गई। तो वर्तमान का जो डिग्रेडेशन है, वो चाहे सोशल एस्पेक्ट है, इकोनॉमिक एस्पेक्ट है, वो लिटरेसी, एजुकेशन, इंडस्ट्रियलाइज कुछ भी है, आज का स्वरूप और पुराना स्वरूप ये सब दोनों उनके सामने आ जाता था। आश्चर्य इस बात का उनको हुआ, जैसा कि पूर्व के वक्ताओं ने भी बताया, कि जब ब्रिटिशर्स आए तब इस देश कैसा था। भले ही इन्वेडर्स पहले आ चुके थे, उनका शासन चलता था, लेकिन जो दिख रहा है इकोनॉमिक कंडीशन वो और, और अंग्रेजों के आने के समय, तो अंग्रेजों की इस निरंकुश सत्ता ने, अंग्रेजों के भयंकर अत्याचारों ने इस देश को यहाँ ला करके रख दिया। तो गहराई से स्टडी करते हैं तो अंग्रेज कैसा लूटता है, कैसे कानून लाता है, कैसे यहाँ के लोगों को त्रस्त करता है, यहाँ का सोशल सिस्टम, यहाँ का इकोनॉमिक सिस्टम, यहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम, सबको कैसे तहस नहस कर देता है। ये जब उनको दिखाई दिया तो जैसे पूर्व के वक्ताओं ने बताया, उनके मन में गहरा गुस्सा बैठ गया, गहरा क्रोध जो बैठा उस कारण से बैठा कि इतने ये बर्बर लोग हैं, सारी धरती पर ऐसे बर्बर लोग, इतने अमानुषिक लोग, ये मिलना भी कठिन है। The most evil empire the world has ever seen. इतना बर्बरतापूर्ण, इतना राक्षसी कोई राज्य सारी धरती पर कभी भी हुआ होगा, वो ये है। यहाँ तक वे आ गए। लेकिन वो ये भी लिखते हैं, ये, ये जो स्थिति बनी है, इतना जो लूट हुई है भारत की, एक्सप्लोइटेशन हुआ है, एक्सटॉर्शन हुआ है, इस पाप की कमाई में सब साझेदार है वहाँ।
और इसलिए कोई बोलता नहीं है। वो लिखते हैं, at this wildest peak there was almost no major power or business house or influential person who had not benefited from the crumbs of plunder thrown at them by this island of world plunderers. इस ब्रिटेन के जनता में से कोई भी ऐसा बड़ा आदमी नहीं, कोई बड़ा संस्थान नहीं, कोई पॉलिटिकल लीडर नहीं जो फायदा न उठा रहा हो। अब एक आश्चर्य की बात भी और कठिन बात भी है। उसी समय जिस समय ये सब लिख रहे हैं, अमेरिका से एक महिला और आई है, कैथरीन मेयो। इनसे तीन साल पहले उसने एक किताब लिखी है, मदर इंडिया। तो इसने जो मदर इंडिया लिखी है बहुत खराब लिखी है भारत के बारे में, और ये लिख लिख करके छोड़ी नहीं, सारे अमेरिका में उसने उसका बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन किया है, बड़े उसके प्रोग्राम के कैथरीन मेयो ने। और उसने ये कहा है भारत तो जंगली लोगों का है, बर्बर लोगों का है, मूर्ख लोगों का, अनसिविलाइज्ड लोग है। कितना खराब लिख सकती है वो कैथरीन मेयो लिखती है। इसके बारे में लाजपत राय ने भी अपनी एक किताब लिखी, गांधी जी ने भी इसके ऊपर कमेंट किए, कई किताबें और पुस्तकें और आई जो कैथरीन मेयो के बारे में अच्छा नहीं मानते। उन्हीं दो एक और ब्रिटिशर है, भारत में घूम रहा है, वो भी लिख रहा है, वो भी नोबेल प्राइज विनर हो गया बाद में, वो रुडयार्ड किपलिंग है। वो रुडयार्ड लिखता है कि भारत में अगर हम लोग आए हैं तो this is the white man's burden, हमारे श्वेत लोगों के कंधों पर ही बोझा है भारत। इन जंगली लोगों को हमको कुछ सिविलाइज बनाना है, इन जंगली लोगों को कुछ शिक्षित बनाना है, इन मूर्ख लोगों को कुछ बुद्धि देनी है, इन अव्यवस्थित लोगों को कुछ समझाना है, कुछ सिस्टम लाना है यहां पर। वो रुडयार्ड किपलिंग कहता है, ए मेरे बच्चों, श्वेत परंपरा के, श्वेत परिवारों के, तुम्हारे कंधों पर this is divine responsibility on your shoulders to go India and get them literate, educate them, civilize them. ऐसा करके वो ब्रिटेन से, स्कूल से, कॉलेजेस से वहां के बच्चों को भेजता है। ऐसा कह ये दो बड़े लेखक पहले आ चुके हैं जो भारत के बारे में खराब लिखते हैं। इसी बीच में ये आता है तो will Durant के सामने एक तो यह चित्र है जो इसने अमेरिका में कैथरीन की किताब पढ़ी है, इसने रुडयार्ड को भी पढ़ा है। तो इसके दिमाग में कंफ्यूज, ये क्या लिखते हैं लोग, ये क्या है यहाँ? तो ऐसे में ये तो बड़ी हिम्मत का काम इसने किया, गहराई तक गया और लिखता है मैं मैं अचंभित हूँ, मैं I am horrified, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता कि दुनिया में ऐसी कोई गवर्नमेंट हो सकती है जिसने डेढ़ सौ वर्षों के शासनकाल में इस देश को, अच्छे भले देश को यहाँ तक ला करके रख दिया। जितना मैं गहरा पढ़ता हूँ उतना ही मुझको और ज्यादा गुस्सा आता है और अधिक आश्चर्य भी होता है। ये लोग कैसे लोग हैं जो अपने आप को सभ्य बोलते हैं, और मैं देखता हूँ लाखों लोग मेरी आँखों के सामने भूख से दम तोड़ते हैं। कौन जिम्मेदार है इसका? ये देश ऐसा क्या था कि भूख से तड़पते हुए लोगों को मैं देख, दूसरों ये भी देखता हूँ कि भारत से लाखों टन खाद्यान्न जो है वो विदेश भेज दिया जाता है। क्यों? फर्स्ट वर्ल्ड वार होके चुका था तो सारे जो एलाइज थे वो परेशान रहते थे, तो भारत से खाद्यान्न मंगा मंगा कर दुनिया भर में डिपो बना रखे थे उन्होंने। वही ये दुर्दशा क्यों हो रही है देश में? ये भूख से लोग मरते क्यों? पैदा तो अन्न होता है, मरते क्यों हैं इतने? क्यों नहीं प्राप्त हो पाता इनको अन्न? तो वो इस कंक्लूजन पर पहुँचता है कि यहाँ के लोगों ने ये, ये, मतलब ब्रिटिशर्स ने यहाँ के लोगों को इतना गरीब बना दिया है, इनकी परचेजिंग कैपेसिटी नहीं छोड़ी, यह हालत कर दी इस देश की। ये बत्तीस करोड़ का देश उन दिनों था। वो बताते इस देश जो है जनसंख्या के हिसाब से देखो, सिविलाइजेशन के हिसाब से देखो, यहाँ के लिटरेचर के हिसाब से देखो, ये सभ्यता बड़ी सभ्यता थी, सामान्य सभ्यता नहीं थी, जैसा पहले लोगों ने बताया है। ये महान सांस्कृतिक सभ्यता वाला देश है। कोलंबस यहाँ क्यों आना चाहता था? ये इसलिए लिखा है Will Durant ने, यहाँ की, यहाँ की सभ्यता, यहाँ की प्रॉस्पेरिटी को देख करके आना चाहता था। भगवान बुद्ध से लेकर के रामकृष्ण परमहंस तक कल्चरली ये बड़ा सिविलाइज्ड देश था। इस देश ने वेद दिए, महाभारत दिए, रामायण दिए, उपनिषद दिए, इतने ग्रंथ दिए, ये सबका वर्णन इसने अपनी पुस्तकों में किया है। इतने बड़े बड़े जो मंदिरों को जो बनाते थे, इतना बड़ा साहित्य लिखते थे, कला में इतने उत्कृष्ट थे, ये सामान्य लोग थे या सामान्य लोग थे? सुंदरलैंड ने जो किताब लिखी अपनी, जो, जो मैं बताया बॉन्डेज इन इंडिया के वाला, वो उसमें सुंदरलैंड ने भी कहा ये भारत ऐसा देश था जो हर चीज़ का एक्सपोर्ट कर रहा था, सब चीज़ का एक्सपोर्ट करता था। सिल्क था, सूती कपड़ा था, वूलन कपड़े थे, लकड़ी का सामान था, पत्थर के सामान थे, भारत एक्सपोर्ट करता था। स्टील का भारत एक्सपोर्ट, ये अमेरिकन राइटर संडरलैंड ने लिखा है, जो इसी का सम, समकालीन है, कंटेम्पोरेरी है, तीन साल पहले उसने लिखा है। तो Will Durant कहता है एक और भारत इतना बड़ा एक्सपोर्टर है, भारत जो है इतनी बड़ी इकोनॉमी है, लेकिन एक डेढ़ सौ वर्षों के अंदर इस भारत को यहाँ ला करके खड़ा कर दिया। ऐसा क्यों हुआ? ये ये किताब का एक सारांश है। तो ये पैराडॉक्स देखता है, ये विरोधाभास है। इतना संपन्न, इतना सिविलाइज देश कहाँ आकर के खड़ा हो गया और इसका मूल अपराधी है कौन? तो एक और इसके सामने संडरलैंड की किताब है, एक और इसके सामने कैथरीन मेयो और रुडयार्ड किपलिंग भी है, और जो अमेरिका से आया भी है, इसके सामने दुविधा भी है। मैं सच लिखूं या ये जो लोग लिख रहे बता रहे इसको देख करके लिखूं? हिम्मत का काम इसने किया। तो ऐसा एक बड़ा संपन्न आर्थिक दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से ऐसा देश ये कहाँ आ गया? तो पहला अध्याय इसने लिखा है कि भारत को कैसे और आर्थिक दृष्टि से जर्जर बनाया गया। बहुत सारे उदाहरण उसने दिए हैं, वो जो दिए हैं वो भी बहुत थोड़े हैं। मैं कहता हूँ जब टोटल अगर हम देखेंगे हिस्ट्री में तो वो सारे उदाहरण not more than one percent, जितना अपराध अंग्रेजों ने किया है, एक्सप्लोइटेशन किया, उसका वन परसेंट ज्यादा एग्जाम्पल इसने भी नहीं दिए। लेकिन जो दिए हैं वो देखिए आप, वो कहता है जो, जो क्लाइव जो है ये आया, जो सत्रह सत्तावन की लड़ाई हुई, प्लासी की लड़ाई हुई, एक साल के अंदर ही चालीस लाख डॉलर इसने जहाज में भर करके इंग्लैंड भेज दिया। और थोड़े दिन के बाद ही इसने जो मीर जाफर था उसको राजा बनाया तो बासठ लाख डॉलर उससे लिया। थोड़े दिन बाद हटा दिया, मीर कासिम को बना दिया, दस लाख डॉलर उससे ले लिया। उसको हटाया, फिर मीर जाफर को बनाया, पच्चीस लाख डॉलर फिर उससे ले लिया। और थोड़े दिन बाद फिर उसको हटाया, नजीबुद्दौला को बनाया, ग्यारह लाख डॉलर उससे ले लिया। ऐसा मिलाकर एक डेढ़ करोड़ डॉलर दो तीन साल में राजा बदल के ही ले लेता था ये। वो ये सिविलाइज्ड लोग है क्या? ये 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 Will Durant पूछता है अपने मन से और लिखता है ये ये सिविलाइज्ड लोग हैं ये लोग। अगला वो लिखता है धीरे धीरे इस तरह से एक्सप्लोइटेशन हो रहा था कि किसान को अपनी उपज का 50 परसेंट लगान में देना पड़ जाता था।
आगे उसने लिखा है, एक प्रांत की टू थर्ड पॉपुलेशन छोड़ के भाग गई गाँव, जंगलों में चले गए वे। या दूसरे राज्यों में चले गए भी हम लगान नहीं दे सकते इतना, पैदा ही नहीं होता है, कहाँ से दें? पुलिस आकर के मारती है। ये क्लाइव जब विदेश में गया तो कहता है कि भारत में इतना पैसा है कि मैं इतना कम लेकर के आ पाया, इसका मुझको दुख है। यह पता लगता है जो क्लाइव तो शुरुआत में था ना 1757 में आया था। ये गया वहाँ इंग्लैंड तो मुझे कहा, इतना बड़ा पैसा भारत में भरा पड़ा था, मुझको आश्चर्य और दुख दोनों है, मैं इतना कम लेकर के आया हूँ। जो भारतीय सामान विदेश जाता था, इस पर जो चुंगी है, टैक्स है, चार गुना कर दिया उन्होंने, जिससे भारत का सामान कोई भी वह इंग्लैंड में जा ही नहीं सके। ईस्ट इंडिया कंपनी की आमदनी एकदम इतनी बढ़ गई कि इसका जो शेयर था वो थर्टी टू थाउज़ेंड डॉलर बढ़ गया। ये कैसी कंपनी एकदम ऊँची बढ़ती गई? राजाओं की नियुक्तियाँ मनमाने ढंग से करने लगे, जो पैसा जितना ज़्यादा दे उसको राजा बना देते थे, और दो तीन चार वर्षों के अंदर ही तीन करोड़ डॉलर इसी बात से कमा लिए राजाओं को शिफ्ट करते करते। एक और किसान की हालत खराब, राजा बनता था पैसा दे करके और ले करके। ऐसे में एक अंग्रेज़ पादरी है जो हर्बर है ना 1826 में लिखता है कि किसानों की हालत अब इतनी खराब हो चुकी है, ये कंगाली और दरिद्रता की ओर बढ़ गए। ये 1826 में लिख रहा है और अंग्रेज़ अंग्रेज़ पादरी है वो। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट और कंपनी दोनों सहमत होकर के लूट रहे हैं। अब कोई इसमें लूटने में पीछे नहीं है। एक एफ जे शोर करके वहाँ का सांसद है, हाउस ऑफ़ कॉमन्स में लिखता है, हमने अधिकतम टैक्स वसूली का अपना सिद्धांत जारी रखा है। जो भी राज्य उसके नियंत्रण में आता है उसे अधिकतम टैक्स वसूला जाता है। इसके साथ हम भारतीयों को किसी भी महत्वपूर्ण पद से दूर रखते हैं। किसी भी भारतीय को इंपॉर्टेंट पोस्ट में लाना ही नहीं, टैक्स बढ़ाते चले जाना। भारत बैंकरप्सी की ओर बढ़ने लगा। एक अंग्रेज़ है एच एम हैंडमैन, उसने ही किताब लिखी है कैसे भारत धीरे धीरे एक बैंकरप्सी की ओर बढ़ता चला जा रहा है। विलियम हंटर करके है, उसकी रिपोर्ट आई 1875 में, उसने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि टैक्सेशन की जो नीतियाँ हैं इतनी अपमानजनक, इनह्यूमन हैं। अब किसान के पास टैक्स देने के बाद वर्ष भर के लिए खाना नहीं बचता, वो क्या करे?
दूसरी ओर ब्रिटेन भारत को कर्जा देने लगा। भारत का ही पैसा जाता है, भारत के विकास के काम में लगाता है, उसको लोन मान लेता है। जैसा बताया डॉक्टर साहब ने अभी कि रेलवे लगा तो रेलवे ब्रिटिश ने नहीं लगाया है, पाँच गुना पैसा लगा करके वसूल लिया, भारत से वसूला। धीरे धीरे भारत के ऊपर लोन बढ़ता गया ब्रिटेन का। 1792 में this was only 3.5 crore dollar, 1929 आते आते 350 करोड़ डॉलर हो गया जी। अब इस तरह से भारत को गरीबी के लिए मजबूर किया गया। पहले कई बार मैंने उदाहरण दिया होगा कि कैसे भारत हर चीज का एक्सपोर्ट करता था दुनिया में। सुंडरलैंड ने तो लिखा है, बाशम ने भी लिखा है, बहुत लोगों ने लिखा है। लेकिन भारत का कपड़ा, भारत के शॉल, भारत के कारपेट, भारत के परफ्यूम्स, स्पाइसेस, स्टोन का सामान, लकड़ी का सामान बहुत जाता था। इस सब पर टैक्स लगा दिया। भारत के उद्योग धंधे धीरे धीरे सारे चौपट कर दिए। धीरे धीरे भारत पूरी तरह से एग्रीकल्चर पर ही निर्भर हो जाए और एग्रीकल्चर पर भी टैक्स बढ़ा दिया। और भारत के पैसे से ब्रिटेन में कारखाने लगने शुरू हुए। इसके ऊपर बहुत रिसर्च अंग्रेजों ने करके रखी हुई है। हमको आश्चर्य इस बात का होता है, भारत के जो इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर्स है इस पर बहुत कम काम करते हैं। जो ब्रिटेन का जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ उसमें भारत के पैसे का कैसा इन्वॉल्वमेंट है, कैसे भारत का जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है उसको खत्म करके ब्रिटेन का जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है, तो मैनचेस्टर, बर्मिंघम, लंकाशायर, पॉर्सले, ग्लासगो, यहाँ के कारखाने अस्तित्व में आए। कपड़े के कारखाने जो बंगाल में, ढाका में, महाराष्ट्र में, गुजरात में थे, वे बंद हो गए। सब कारखाने वहाँ शिफ्ट हो गए अब, क्यों वहाँ पावर लूम आ गए। और भारत के कपड़े पर चार गुना, पाँच गुना, छह गुना टैक्स आने लगा। पूरा जो भारत है इकोनॉमिक दृष्टि से बैकवर्ड हो गया। भारत बहुत बड़े जहाज बनाता था, कंपनी ने बैन लगा दिया, भारत से कोई भी सामान जाएगा तो ब्रिटिश कंपनी का जहाज ही उसको लेके जाएगा, भारत के जहाज में नहीं जाएगा। दूसरा बैन आया, भारत में पानी के जहाज अब नहीं बनेंगे। वास्को डिगामा जब आया है भारत में, तो वास्को डिगामा जो जिस यात्री के साथ आया है, रास्ता बताता बताता जो यात्री लाया है, उसके जहाज वास्को डिगामा के जहाज से चार गुना बड़े थे। ये तो वास्को डिगामा खुद ही लिखता है।
जो जहाज़ ब्रिटेन में बनते थे, वो भारत और ब्रिटेन के बीच में केवल तीन या चार यात्रा कर पाते थे और भारत के जो जहाज़ बनते थे, वे आठ और नौ यात्रा कर लेते थे। तो मरम्मत के लिए बाहर आते थे। वो भारत के सारे जहाज़ जो हैं, वे बंद कर दिए गए। अब अंग्रेज़ व्यापारी एक जीते व्यापारी के रूप में भारत में आते थे और भारत केवल खरीदार या रॉ मटेरियल को बेचने वाला बन गया। जितने भी यहाँ एम्प्लॉइज होते थे ब्रिटिश ब्रिटिश कंपनी के या बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट के, उनकी सैलरी तो भारत देता ही था। उनकी पेंशन भी भारत देता था। वो विदेश जाकर के जब रहने लगते थे, एक 25-26 साल नौकरी करते थे, बाद में उनकी पेंशन जो है भारत देता था। किसी भी भारतीय व्यक्ति को एक ही समान पद पर आधा पैसा मिलता था या कभी कभी वन फोर्थ मिलता था। हम जानते हैं डॉक्टर जेसी बोस जब एक समान पद पर थे, उनको आधा वेतन मिलता था। उन्होंने मना कर दिया, आधा वेतन हम नहीं लेंगे। मेरे ही समान पोस्ट पर यह प्रोफेसर है, मैं भी प्रोफेसर हूँ, उसको मेरे से दुगना वेतन मिलता है, ऐसा कैसे होगा? ये नहीं होगा। तो जगदीश चंद्र बसु ने वेतन लेने से मना कर दिया। दो, ढाई, तीन साल वेतन नहीं लिया उन्होंने। नहीं, गलत बात। समान वेतन दीजिए, नहीं तो हम कोई वेतन लेंगे ही नहीं। यह नीति पूरे देश भर में थी। किसी भी भारतीय व्यक्ति को उसी समान पद के लिए, नौकरी के लिए समान वेतन नहीं मिलता था। आधा मिलेगा, वन थर्ड मिलेगा, वन फोर्थ मिलेगा, ऐसा था। और इस तरह से धीरे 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 भारत का जो जो सकल राजस्व था, पूरा टोटल रेवेन्यू भारत में कलेक्ट होता था, उसका आधे से भी ज़्यादा हिस्सा ब्रिटेन चला जाता था। एक मंटगुमरी करके पाकिस्तान में एक जिला है, मंटगुमरी करके एक ऑफिसर था, वो खुद लिखता है, अगर ये धन बाहर न जाता 1838 में वो लिखता है, पुराना, एक करोड़ पचास लाख डॉलर हर साल जा रहा उस समय इंग्लैंड जा रहा है, वो कहता अगर ये नहीं जाता है तो सैकड़ों करोड़ डॉलर भारत का जमा हो जाएगा, ब्याज से ही बहुत पैसा आ जाएगा। एक बड़ी समस्या जी आई और धीरे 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 भारत के कृषक या व्यापारी सबकी ही हालत खराब हो गई, परचेजिंग पावर ही कम हो गया। जब अकाल पड़े तो अकाल एक बात का प्रमाण है कि भारत में गरीबी का स्तर कैसा हो गया। 1887, 89, 97, 19, एक पाँच छह वर्षों में चार बार भयंकर काल पड़े, डेढ़ करोड़ से ज़्यादा लोग मर गए। बाद में 1943 का जो बंगाल का फेमिन है अलग है, इसमें अकेले में डेढ़ करोड़ लोग से ज़्यादा मर गए।
इस पर बड़ी भारी रिसर्च हुई है और सब रिसर्च में मैं बड़ा बड़ा मत ये बना, ये सारे जो फेमिन्स आए इसका कारण ब्रिटिश पॉलिसीज था। और ये बात मुझको कहने में कोई संकोच नहीं, स्वयं गांधी जी ने भी बात कही है, फेमिन आते हैं, लोग भूख से परेशान होते हैं और मिशनरीज के लिए काम मिल जाता है, उनके लिए फसल उग जाती है। एक बाउल चावल दे करके तुम उनके पूर्वजों का धर्म बदल देते हो, तुमको लज्जा नहीं आती? ये गांधी जी ने कहा है। फेमिन उनके लिए तो समझिए कि फसल होती थी। जहां फेमिन हुआ वहां बड़ा मास कन्वर्जन शुरू हो जाता था। चावल लेकर के पादरी, पास्टर, फादर बैठ जाते थे और देश की गरीब जनता का मतांतरण शुरू हो जाता था। इसलिए famine, these were the opportunities, उनके लिए मौका था। क्या दुनिया में ऐसा भी कोई समाज है जो अपने आप को विकसित सिविलाइज्ड कहता है, वो शासन में भी रहता है और अकाल को मौका मानता है, अवसर मानता है वहां के लोगों का मतांतरण करने के लिए? एक दूसरा पक्ष है, वो सेना का है। पूरी की पूरी सेना जो है उसका खर्चा तो भारत उठाता था। 1857 के वर्णन किया। और ये फर्स्ट वर्ल्ड वार में सेना गई लड़ने के लिए, एलाइज के लिए, उसका खर्चा ही भारत को ही देना पड़ा। साढ़े तेरह लाख लोग गए थे। Will Durant लिखते हैं, उन्होंने मरने वालों की संख्या शायद नहीं लिखी है, डेढ़ लाख लोग मरे। खर्चा भी भारत का, मरने वाले भी भारत के, राज उनका। सेकंड वर्ल्ड वार तो उन्होंने लिखा नहीं Will Durant ने, सेकंड वर्ल्ड वार का भी यही हाल था। देखिए Will Durant परेशान इस बात से थे कि फर्स्ट वर्ल्ड वार जो हुआ और फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय भारत के लोगों को जो आश्वासन दिया था वो भी पूरा नहीं किया। ऐसा कैसे हो सकता है? Will Durant मन में सोचते, लिखते भी है। एक समाज, एक देश जो आपके लिए गुलाम है, पराधीन है, आपकी कॉलोनी है, आपके शासन की सुरक्षा करने के लिए अपने तेरह लाख लोग भेजता है, उसमें से कई लाख लोग मर जाते हैं, उनका उनका पैसा भी वो ही देश देता है, और आपने जो आश्वासन दिया वो भी पूरा नहीं किया, उनको अधिकार के नाम पर कुछ भी नहीं दिया। ये इनह्यूमन है, ये बारबरिक है। ऐसे क्यों करते? ऐसा भी कोई समाज कर सकता है? ये Will Durant प्रश्न पूछते हैं, ये क्या किया आपने? जो गांधी जी ने भी कहा, मुझको उम्मीद थी, हमने आपका साथ दिया था। लड़ाई भारत में नहीं हो रही थी भाई, फर्स्ट वर्ल्ड वार भारत में नहीं था, ये सारा यूरोप में लड़ा जा रहा था या अफ्रीका में था। भारत तो आपके लिए लड़ने के लिए गए थे, हमने सैनिक भेजे थे, लेकिन आपने कहा था कुछ स्वतंत्रता मिलेगी, कुछ अधिकार मिलेंगे, वो नहीं दिया आपने। 1922 आते आते भारत के टोटल राजस्व का 64 परसेंट केवल सेना पर खर्च हो जाता था।
पूरे टोटल रेवेन्यू भारत का टोटल कलेक्शन का 64 परसेंट अकेले सेना पर, और सेना का के लिए उनके साम्राज्य को स्थिर करने के लिए। जो अच्छी नौकरियाँ थी उसमें भारत के लोगों का share that was only four percent. उनकी भी सैलरी नहीं कम है। कुल मिलाकर के कैसे भारत के मन को तोड़ दिया जाए, भारत का आत्मविश्वास, स्वाभिमान, सम्मान, आर्थिक व्यवस्था सब बिल्कुल बर्बाद कर दी जाए। आरसी चटर्जी लिखते हैं कि हम योग्य डॉक्टर रखते हैं, हमारे लड़के बच्चे पढ़ करके आए हैं, लेकिन उनको अयोग्य ऑफिसर्स के साथ रहना पड़ता है। यह आत्मविश्वास, सम्मान को तोड़ने वाला और बेहद अमानवीय व्यवहार था। ड्यूरेंट लिखते हैं, ऐसे बेरहम और कठोर विदेशी शासक के अधीन भला कौन सी कौम संस्कारित गुणों की रक्षा कर सकती है। वो बिल ड्यूरेंट ने लिखा है, इतने अमानवीय जो, जो व्यवहार हो रहे थे इस शासन में, कौन सी जाति ऐसी है, कौन समाज है जो अपने अच्छे सद्गुणों को बचा करके रख सकता है। सारी प्रगति का गला घोंट दिया। एक समृद्ध और वैभवशाली समाज जो था वो बेहद दर्दनाक रूप से कुचल दिया गया। यह will Durant का एक आर्थिक जगत का अपना पक्ष है। फिर अगला पक्ष लिखते हैं शिक्षा का। वो लिखते हैं शिक्षा इस देश में मैंने सुना है अच्छी थी। Will Durant लिखते हैं आप ही लोगों ने लिख कर रख रखा है शिक्षा का व्याप अच्छा था यहां, ये क्या कर दिया आपने। इसके बारे में तो पहले भी चर्चा बहुत आई है कि जो ब्रिटिशर्स ने जो लिख करके रखा था कितनी शिक्षा थी, बाद में धर्मपाल जी ने इसको अच्छे से द ब्यूटीफुल ट्री करके लिखा है। वो घटना हम सबको याद रहनी चाहिए। 1931 में जब गांधी जी गोलमेज सम्मेलन में गए तो एक भाषण में बाहर दूसरे एक प्रोग्राम में गए थे, तो गांधी जी ने कहा ब्रिटिशर्स आप लोग जब भारत में आए उस समय we were more literate than now. क्या मतलब? एक वहाँ ढाका के वाइस चांसलर बैठे थे पुराने, बोले क्या कह रहे गांधी जी आप? बोले मैं यही कह रहा हूँ, जब ब्रिटिशर्स आप लोग जब भारत में आए उस समय हम अधिक शिक्षित थे। वो वाइस चांसलर ने कहा क्या इसका कोई प्रमाण दे सकते हैं? बोला हाँ वो भी दे सकता हूँ मैं, मैं दूँगा समय आने पर। कहा आप जब आए तो अकेले मद्रास प्रेसिडेंसी में सवा डेढ़ लाख हमारे विद्यालय थे, बंबई प्रेसिडेंसी में भी हमारे विद्यालयों की संख्या डेढ़ लाख से ज्यादा थी, मद्रास का भी यही था, कलकत्ता का भी यही था। वो रिकॉर्ड आपके यहां मौजूद है, धर्मपाल जी ने उसका कलेक्शन किया। एक घटना के कोई 30-35 साल बाद तो उन्होंने पुस्तक लिखी द ब्यूटीफुल ट्री। ये ब्यूटीफुल ट्री गांधी जी ने उपयोग में लाया था शब्द।
There was a beautiful tree of education there in India and you people uprooted that tree. तुमने उसको उखाड़ करके फेंक दिया और ऐसे ही पड़ा रहने दिया। उन जड़ों को सूखने के लिए उस समय भारत की शिक्षा में सारी जनता में 73 परसेंट साक्षरता थी हमारे देश में। हर गाँव में विद्यालय था। बाद में ये बिल्डुरान लिखते हैं, अब केवल चार परसेंट बच्चों को शिक्षा दी जा रही है देश में। ये 1930 का आप ज़िक्र कर रहे हैं, केवल फोर परसेंट बच्चों को शिक्षा दी जा रही है। आगे लिखते हैं, भारत में कोई शराब नहीं पीता था, शराब को खराब मानते थे। आपने शराब सारे देश भर में अब पीने का प्रचलन बना दिया है। भारत में अफीम की खेती को अच्छा नहीं मानते थे, आपने अफीम की खेती के लाइसेंस दे दिए हैं। अब क्या करना चाहते हैं इस देश का? और इस तरह से एक और आर्थिक दृष्टि से, एक और शैक्षणिक दृष्टि से, एक और सामाजिक दृष्टि से आप इस देश को क्यों बर्बाद कर रहे हैं? अगला उन्होंने अध्याय लिखा है गांधी का। गांधी का अध्याय लिखते लिखते हुए वे लिखना चाहते हैं, भारत इस लड़ाई को कैसे लड़ रहा है। उनको आश्चर्य भी होता है, दुनिया का कोई देश ऐसे भी कोई आज़ादी की लड़ाई लड़ सकता है। तो गांधी जी सत्य और अहिंसा को लेकर के चल रहे और उनके पीछे लाखों लोग खड़े हैं। वो गांधी को अध्ययन करते, गांधी को अध्ययन करते करते वो उस सत्य का अध्ययन करना चाहते हैं जिस सत्य पर यह देश खड़ा है। और गांधी का वर्णन उन्होंने अच्छा किया है। समय समय पर गांधी जी का अनुभव कैसा आया है, कैसे ये ब्रिटेन की पुलिस जो है ये लोगों को मारती है और लोग मार खाते हैं, प्रतिकार नहीं करते। ये विल डुरैंट के लिए बड़ा आश्चर्यजनक है, दुनिया में ऐसा मैंने कहीं नहीं देखा। पुलिस लाठीचार्ज करती है, लोग पीट कर देते हैं, मारो इस पर। लोग हाथ ऊपर करते हैं, मारो हमारे हाथ पर। लोगों के कंधे टूट जाते हैं, पैर टूट जाते हैं, इलाज कराते हैं, लेकिन प्रतिकार नहीं करते, भागते भी नहीं। उसने नया रूप देखा भारत के आध्यात्मिक इस आंदोलन का। उन्होंने गांधी का वर्णन कई प्रकार से किया है, अच्छी बात है, लेकिन चौरी चौरा की घटना का वर्णन उन्होंने अच्छा किया है। गांधी जी प्रस्तुत होते हैं, गांधी जी के ऊपर केस है, आपने आंदोलन शुरू शुरू किया, इसमें हिंसा हुई, लोग मारे गए। गांधी जी ने कहा, हां मैं अपराधी हूँ और मैं अपना अपराध स्वीकार भी करता हूँ, मेरे कारण से यह हिंसा हुई है, यह सच है, मैं इसके बचाव में कुछ भी नहीं कहना नहीं चाहता, मैं स्वीकार करता हूँ। और गांधी जी जज को कहते हैं, देखिए जज साहब, मैं स्वीकार कर रहा हूँ, मेरे कारण से हिंसा हुई है, अपराधी मैं हूँ, इसलिए या तो आप सजा दीजिए या त्यागपत्र देकर के चले जाइए। सजा देना मस्ट है आपको, क्यों मैं अपराधी हूँ, मैं स्वीकार कर रहा हूँ। Will Durant ने इसको अच्छे से लिया।
और उन्होंने कहा कि बुद्ध की परंपरा में ऐसे लोग भारत में आज खड़े हैं और गांधी नहीं, गांधी के साथ हज़ारों लोग खड़े हैं जो अपना अपराध कोर्ट में स्वीकार करते हैं, जमानत नहीं कराते। और इस अत्याचारी बर्बर सरकार के विरोध में एक नए प्रकार का यह स्वतंत्रता का आंदोलन है। दुनिया इस आंदोलन को अच्छे से समझ करके चले। आगे उन्होंने एक अध्याय और लिया, उस अध्याय में लिखा, देश कैसे आज़ादी के भिन्न भिन्न पक्षों से गुजर रहा है। आज़ादी मिलनी चाहिए, ऐसा उन्होंने पक्षों को लिखा है। अंत में उन्होंने इंग्लैंड का पक्ष लिखा है, जैसे डॉक्टर साहब बता रहे थे वे। वो कहते हैं इंग्लैंड अपनी बात कहता है। ये बात उन्होंने अलग पक्ष में कही, ब्रिटेन ने ऐसा यहाँ अत्याचार किया, यहाँ के लोगों का ऐसा मानना है। गांधी जी आंदोलन में सामने आए हैं, वो मेरे को ऐसा लगता है। अब मैं ब्रिटेन का पक्ष आपके सामने रखता हूँ, इस सारे के पीछे ब्रिटेन क्या कहता है? ब्रिटेन कहता है यह देश एक था ही नहीं, हमने भारत नाम देकर के देश को एक किया है, ये पॉलिटिकल यूनिटी हमने दी है। बाद में एक पैराग्राफ में बिल ड्यूरेंट ने लिखा है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, इस देश की एकता सनातन है। हजारों साल से देश मौलिक रूप से, वैचारिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से एक है, बिल ड्यूरेंट ने यह कहा है। अंग्रेजों ने कहा यह देश तो बर्बर है, यह देश जाहिल है, हमने इसको सभ्यता दी है, उनका पक्ष उन्होंने रखा है। ये देश निरक्षर है, हम एजुकेशन के इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, लेकिन बिल ड्यूरेंट ने पहले कह दिया नहीं, यहाँ शिक्षा थी पहले, तुम लोगों ने बर्बाद किया है, लेकिन उनका पक्ष उन्होंने रखा है। इस देश में सेना नहीं थी एक, हम सेना दे रहे हैं, या प्रशासन नहीं था, हमने प्रशासन दिया है। इस देश में कुरीतियां थी, ढोंग था, पाखंड था, तरह तरह के और ऐसे काम होते थे जो समाज में अच्छा नहीं माने जाते, जैसे महिलाओं को जिंदा जला देना, ऐसा सती का था। ऐसे बहुत बातें जो अंग्रेज बोलता था, वो अंग्रेज का पक्ष जो है वो उन्होंने जस का तस एक कुछ पृष्ठों में दिया है। अंत में कंक्लूजन करते हैं, कुल मिलाकर के वो भारत के पक्ष को रख रहे हैं। अब हमारा कर्तव्य क्या बनता है, इस सारी पुस्तक में से अपने को क्या मिलता है? मेरा कहना वही है, आजादी मिलने के बाद जो हमारे विद्वान प्राध्यापक थे उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। आजादी के संघर्ष के समय लोग देख रहे थे पीछे, जैसे दादा भाई नौरोजी है, एक सुंदरलाल है, उन दोनों पीसी रहे थे, उन्होंने कोई पुस्तक लिखी, बहुत लोगों ने पुस्तकें लिखी, वो जवाब में लिखते थे, हिम्मत से खड़े हो जाते थे। लेकिन आजादी मिलने के बाद हमारी बर्बादी का कारण क्या क्या हुआ, इस पर अच्छी पुस्तकें नहीं आई, आनी चाहिए थी।
हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसा था, हमारी इंडस्ट्रीज कैसी थी, हम कैसे एक्सपोर्टर थे, वर्ल्ड इकोनॉमी में हम कैसे खड़े थे, क्या था, वो उस पर पुस्तकें कम आई, नहीं आई, वो आनी चाहिए थी। हमारी इस स्थिति को पहुँचने के लिए हमारी भी कुछ कमियाँ होंगी, वो क्या थी, वो कम आया, नहीं आया। हमारे देश की जो फंडामेंटल यूनिटी है वो पॉलिटिकल यूनिटी से ऊपर है। आजादी के पहले जितने ग्रंथ आए वो उतने ग्रंथ बाद में नहीं आए। और इसलिए आज हमारे सामने एक बड़ी चुनौती यह खड़ी हुई है कि आजादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद हमारे पास जो विद्वत समाज था उसको एनालिटिकल व्यू रख करके गहरा अध्ययन करना चाहिए था और दस्तावेजों में जाना था, इतिहास में जाना था। अभी भी समय बीता नहीं है और इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि हम कौन थे, क्या थे, जो अंग्रेज ने लिख दिया वही थे। आज की समस्याओं की बड़ी जड़ अंग्रेज है, वो लिख करके रख के गया है वो यहां। इस देश में आज बड़ी बड़ी समस्याएं जो हमको दिखती हैं उनकी जड़ में जाइए ना, वो बैठा दिखेगा कहीं ना कहीं। ऐसी सैकड़ों समस्याएं हैं जो उस अंग्रेज ने पैदा की है, जिनसे आज हम रूबरू होकर के संघर्ष करते हैं, उनको निपटाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जड़ में झांक करके देखेंगे तो ध्यान में आएगा अंग्रेज बैठा है। वो कौन था जिसने उत्तर और दक्षिण भारत में विभाजन का बीज बोया? वो कौन था जिसने कहा आर्य बाहर से आए थे, जो आर्य बाहर से आए हम भी बाहर से आए, क्या प्रॉब्लम है? वो कौन थे जिन्होंने कहा कि नागा एक देश है, Naga is a nation, Mizo is a nation? ये कौन था? हर भाषा का एक नेशन होता है, ये बीज किसने बोया था? ऐसी एक दो बातें नहीं, सैकड़ों बातें हैं। बड़ा प्लान्ड वे में इस देश में समस्याएं खड़ी करने का काम और उनको अच्छे अच्छे ढंग से आर्टिकुलेशन देने का काम, ग्रंथ लिखने का काम, उन पर शोध लिखने का काम ये इन्होंने करवाया है। लाइब्रेरी भर के रख दी, कैसे भारत टुकड़ा टुकड़ा हो जाए, फ्रैगमेंटेशन हो जाए, बाल्कनाइजेशन हो जाए देश का। एक अच्छी बात है, भारत की जो मौलिक एकता है उसने उनकी उन समस्याओं को दबा दिया। चर्चिल साहब क्या बोलते हैं आजादी के पहले, देखिए ना, अरे ये देश पांच साल भी एक नहीं रह सकता, ये बिखर जाएगा, ये बर्बर जाहिल लोग हैं, मूर्ख लोग हैं। आजादी देने का मतलब है हिंदुस्तान की बर्बादी। आज चर्चिल जिंदा होते तो देखते, वो सोचते थे हम शासन नहीं चला सकते। चर्चिल साहब भी कहते हैं, जब फेमिन पड़ा 1943 का, चर्चिल साहब कहते हैं ये देश 30-40 करोड़ को खाना नहीं खिला सकता, ये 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 रैबिट की तरह बच्चे पैदा करते हैं।
कौन ज़िम्मेदारी लेगा इनके खाने की? इनको भूखों मरने दो। ये ये स्टेटमेंट चर्चिल साहब का है। इनको भूखों मरने दो। ऐसा कोई बोल सकता है? ये चर्चिल ने बोला है। आज हम 130 करोड़ लोग हैं और 4 करोड़ टन एक्स्ट्रा पैदा करके दुनिया को देते हैं। Who was responsible for all these famines? कौन जिम्मेदार था? ये चर्चिल और चर्चिल की गवर्नमेंट जिम्मेदार थी केवल। वही ज़मीन है, वही पानी है, वही के लोग हैं। हम 30-35 करोड़ को खाना नहीं दे पाते थे। कौन नहीं दे पाते थे? ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, इसलिए खाना नहीं दे पाए। फेमिन का कारण तो एडमिनिस्ट्रेशन था। फेमिन का कारण मैंने बताया वो था। फेमिन का कारण हमारी आबादी नहीं थी, हमारी ज़मीन की कमज़ोरी नहीं थी, हमारी अव्यवस्थाएँ नहीं थी। फेमिन का कारण ये लोग थे। आज आवश्यकता है, भले ही बात बीत गई, कोई बात नहीं, लेकिन शोध होना चाहिए इस फेमिन की रेस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर थी? हमारे देश के उद्योगों को बर्बाद करने की ज़िम्मेदारी किनके ऊपर थी? हमारे देश के अंदर आज इतने झगड़े लगे, उन झगड़ों के बीज किसने बोए थे? और इसलिए सारे विश्व परिदृश्य में इस धरती पर जो will Durant ने कहा है, इतने इतने बेशर्म लोग, इतने अपराधी वृत्ति के लोग, इतने अमानुषिक व्यवहार के लोग हो सकते हैं, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता। उनकी कल्पना बिल्कुल ठीक है। वो एक ऐसा व्यक्ति था जिसने सच को सच कहने की हिम्मत रखी। जो कैथरीन मेयो बोल रही थी, रुडयार्ड किपलिंग बोल रहे थे, उनके विरोध में खड़ा हुआ ये व्यक्ति। वो जानता था अमेरिका में जाकर के मेरे को इसमें यश नहीं मिलेगा, अमेरिका में जाकर के भी मुझको अपयश ही मिल सकता है। फिर भी उस व्यक्ति ने सच बोला, हिम्मत से बोला। हमारा दुख है उसकी पुस्तक का ट्रांसलेशन इतना विलंब से होता है। और हमारे विश्वविद्यालयों के, ये तो बहुत प्राइमरी पुस्तक है, बहुत गहरी नहीं है, बहुत छोटी पुस्तक है। मैंने बताया ना, एक परसेंट है केवल ये, जैसे टिप ऑफ द आइसबर्ग है उससे भी कम है। जब गहराई में जाएँगे हजार गुना ज्यादा बड़ा अत्याचार इस देश ने झेला है, लेकिन उसको लिखने की जरूर आवश्यकता है। आज की वर्तमान की जो विश्वविद्यालयों की पीढ़ी है, उसे जरूर उम्मीद है वो इसके ऊपर आगे बढ़ें, इन पर शोध प्रबंध आने चाहिए। दूध का दूध पानी का पानी हो, और विश्व इतिहास में दोबारा से कोई भी समाज इतना अत्याचार किसी भी समाज के ऊपर करने की हिम्मत न करे। यही सच्ची श्रद्धांजलि will Durant को होगी। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएँ हैं अंशु जी को और प्रकाशक को। नमस्कार।
आभार गुरुवर, इतने अद्भुत वक्तृत्व के लिए। आज के कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे वरिष्ठ पत्रकार, लेखक, वरेण्य व्यक्तित्व, सर्जनात्मक शक्ति और मानवीय मूल्यों से ओतप्रोत, त्याग, समर्पण और भाव उद्बोधन से अलंकृत सम्माननीय आदरणीय श्रद्धेय श्री राम बहादुर राय जी।
आदरणीय डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी, दिल्ली विश्वविद्यालय के आदरणीय कुलपति प्रोफेसर जोगेश सिंह जी, इस संस्था राष्ट्रीय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के सदस्य सचिव डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी, प्रोफेसर रमेश गौड़ जी और अंशु गुप्ता जी और मित्रों, मैं आप लोगों से ये सवाल नहीं पूछूँगा कि डॉक्टर कृष्ण गोपाल जी के बोलने के बाद मुझे बोलना चाहिए या नहीं। मैं अपनी मजबूरी आपको बता देता हूँ कि एक तरफ डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी, दूसरी तरफ रमेश गौड़, ये दोनों के अनुशासन में मैं अध्यक्ष हूँ। तो अनुशासन के कारण मुझे बोलना पड़ रहा है और इसलिए कृष्ण गोपाल जी से इनके बोलने के बाद बोलना सचमुच मेरे लिए थोड़ा कठिन है। <clears throat> Will Durant की जो पुस्तक है द केस फ़ॉर इंडिया, ये प्रतिबंधित थी, आपने सुना, इस कारण चर्चित भी थी, परंतु अनुपलब्ध थी। और जो बात डॉक्टर सच्चिदानंद जोशी जी ने उठाई, सहयोग से जो सवाल इनके मन में था करीब करीब वही सवाल मेरे मन में भी था, और उसका कुछ उत्तर मैं आपको बताता हूँ अभी। ये कैसे उपलब्ध हो सकी, यह एक दिलचस्प कहानी है और ये कहानी हम सबको जानना चाहिए। 1925 में एक बच्चा पैदा हुआ कर्नाटक में मंगलोर के पास, और अब वो मंगलुरु है, कर एक छोटा सा गांव है, उस गांव का नाम है थेकाटे।
वो बच्चा खुदरा व्यापारी के घर में पैदा हुआ, लेकिन दो साल बाद ही उसके पिता चल बसे तो वो एक तरह से अनाथ हो गया। और जो एक खाता पिता संपन्न सा परिवार था, <clears throat> उस परिवार में उस बच्चे का जो बचपन था, अब संघर्षों से में से शुरू हुआ। लेकिन पढ़ने लिखने में रुचि थी। <clears throat> पुस्तकों से उसे प्रेम हो गया था और उसने पढ़ाई वढ़ाई की। 1948 में वो मुंबई आया। मुंबई पहले भी आया था, लेकिन 1948 में वो आया। और अगर आप इस जनपथ की सड़क पर टहलते हुए जाएँ तो जो O N G C oil India की बिल्डिंग है, उसके सामने बहुत सारे चीज़ें लगी हुई हैं, लेकिन एक छोटा सा कियोस्क है, खोखा किताबों का, आपने देखा होगा। उसके उसका मैं आपको एक किस्सा सुना देता हूँ। 1980 में जब मैं यहाँ आया, पंडित दीनानाथ मिश्र मुझे मिले, बोट क्लब पर हम लोगों का कोई प्रदर्शन था, तो उन्होंने कहा कि आपने फ्यूचर शॉक्स पढ़ा है? उस समय उस पुस्तक की बड़ी चर्चा थी। तो मैंने कहा कि वो कहाँ मिलेगी मुझे बताइए, मैं मेरे जेब में कुछ पैसा है, मैं खरीद लूँगा। तो उन्होंने कहा कि जनपथ ये जिस जहाँ आप बैठे हैं वहीं पर एक छोटी सी किताब की दुकान थी। उन्होंने कहा कि उस जनपथ होटल में चले जाइए, वहाँ वो किताब मिलेगी। तो उस किताब को छः सात सौ रुपये की उस किताब को मैंने ख़रीदा और टहलते हुए जनपथ पर जब गया उस कियोस्क के पास, तो वो किताब सौ रुपये में वहीं मिल रही थी। ऐसा ही एक कियोस्क 1948 में, पहले तो उस आदमी ने किताबें बेचने का काम शुरू किया, फिर एक ठीहा बनाया और जैसे मैंने आपको कहा कि जैसे जनपथ पर ये कियोस्क है, वैसे ही उसने स्ट्रांड सिनेमा के साम पास एक कियोस्क बनाया और उसकी मेहनत रंग लाई। उन्नीस सौ तिरपन में उसने फिर स्ट्रांड बुक स्टॉल बनाया।
और वह व्यक्ति जो लोग उससे किताब खरीदने आते थे, उससे सीधा संपर्क रखता था। मैं आपको बताऊँ कि उसके ग्राहकों के ज़रा नाम मैं पढ़कर आपको सुनाना चाहता हूँ। ग्राहकों में पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, अंबालाल साराभाई, मिर्ज़ा इस्माइल मिर्ज़ा इस्माइल मैसूर के दीवान हुआ करते थे, T T Krishnamachari, Y B Chauhan, A P J Abdul Kalam, J R D Tata, Khushwant Singh, V S Naipaul, Soli Sorabjee, N Narayan Murthy, Nani Palkhivala, Ghanshyam Das Birla, Keshav Mahindra, Azim Premji. ये उसके ग्राहक थे। और तो मैं ये कहूँगा कि उसे पुस्तक विक्रेता नहीं, एक स्कॉलर के रूप में अब याद किया जाना चाहिए। और वह व्यक्ति था टेकाटे नारायण सानबाग भाग। टेकाटे नारायण सानभाग। मैं कहूँगा कि वो बहुत कीमती आदमी था और उसे मैं क्यों याद कर रहा हूँ ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि इस पुस्तक से उसका संबंध है। 1960 में टेकाटे अमेरिका गए और जाकर विल डुरेंट से मिले। तो will, will Durant ने बातचीत में टेकाटे से कहा कि मैंने भारत पर एक किताब लिखी थी। अब बात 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 में उन्होंने ये कहा कि द केस फ़ॉर इंडिया मैंने पुस्तक लिखी थी। ये टेकाटे भारत आए, उसको खोजने लगे और उनको किताब मिली नहीं। एक दिन इन्फोसिस के मोहनदास पई ने इस पुस्तक की फोटो कॉपी उनकी बेटी को दिया। विद्या विरकर बेटी का नाम है। जरा पानी कुछ गर्म है। विद्या विरकर को उस, उन्होंने उसकी फोटो कॉपी दी और विद्या विरकर ने अपने पिता को, यानी उस मंजिल तक उसकी फोटो कॉपी पहुँची जिसकी इस टेकाटे को तलाश थी। और फिर स्ट्रांड बुक स्टॉल के मालिक ने, यानी टेकाटे ने 2007 में इसे छपवाया। 1960 से लेकर 2007 और 2009 में पुनः इसकी कुछ प्रतियाँ छपी। मुंबई जब मैं जाता था तो मैं स्ट्रांड बुक स्टॉल ज़रूर जाता था। पहली बार अंग्रेजी मूल में इसके पाठकों को एक महिला ने उपलब्ध कराने में निमित्त बनने का सौभाग्य पाया। वो विरकर है, मैंने आपसे कहा। और हिंदी में यह यश अंशु गुप्ता को मिल रहा है। हमें अंशु गुप्ता का अनुग्रहित होना चाहिए। रे माधव ने इसको छापा है। मेरे पास जो अंग्रेजी प्रति है उसके कवर पर हिमालय का का दृश्य है और पतली सी किताब है। 2009 में जब ये दूसरी बार छपी थी और संयोग से मैं मुंबई में उन दिनों दो तीन दिन के लिए था और वहाँ जाकर हमने उसको ख़रीदा था। लेकिन मैं ये भी कहूँगा आपको कि 2009 में स्ट्रांड की डेथ हो गई थी, मैं उस व्यक्ति से मिल नहीं पाया। रे माधव ने जैसा सच्चिदानंद जी ने कहा, ठीक ही कहा, बहुत आप इसको देखेंगे तो अच्छे ढंग से, आकर्षक ढंग से ये पुस्तक आपके सामने आई है। और इन्होंने प्रत्यक्ष दृष्टा साहित्य श्रृंखला, एक श्रृंखला शुरू की है। मैं नहीं जानता कि इस श्रृंखला को ये चलाएंगे या नहीं चलाएंगे, लेकिन रे माधव से मेरा एक संबंध बारह तेरह साल पहले आया था। मुझे एक पंडित भानु प्रताप शुक्ल के नाम से सम्मान मिला या पैसे कुछ मिले, तो उसी समय मैंने मंच पर यह घोषणा की कि जो प्रेस कमीशन की रिपोर्ट आई है पेड न्यूज़ पर, उसके अनुवाद के लिए मैं ये पैसा दूंगा।
तो मेरे बगल में बैठे थे अतुल गर्ग, जो पिछले बार मंत्री भी थे, इस समय विधायक भी हैं। अतुल गर्ग ने कहा कि तो हम उसको छपवाएंगे। और रे माधव, यहाँ कई लोग हैं, हिमांशु शेखर हैं, विमल सिंह तो नहीं हैं, लेकिन ये सब लोग रे माधव जा कर के और वो अनुवाद की हुई और हमारा प्रभास जी का और लोगों का जो पेड न्यूज़ पर लेख थे उसको मिला करके और काली खबरों की कहानी रे माधव ने छापी। मैंने देखा उसमें ये किताब नहीं है, लेकिन काली खबरों की कहानी छपने से ये ज़रूर हुआ कि बड़े अखबारों ने हमको काली सूची में डाल दिया, क्योंकि जो आज बड़े अखबार हैं वे सब कोई 200 कोई 300 करोड़ रुपया उन्होंने 2009 में कमाया और उसको उस रिपोर्ट ने भी उजागर किया और हम लोगों ने लिख करके भी उजागर किया। मैं नहीं जानता कि अब रे माधव अतुल गर्ग से उनका संबंध है या नहीं है, लेकिन मैं संभवतः बिल डुरांट की पुस्तक का प्रभाव भी, इस पुस्तक का प्रभाव और कहीं पड़े या ना पड़े, मैं ये मानता हूँ एक इतिहास के विद्यार्थी के नाते, मैं इतिहास का विद्यार्थी पढ़ा पढ़ता था तब नहीं था, कृष्ण गोपाल जी के सत्संग में बन गया हूँ, मैं तो अर्थशास्त्र का विद्यार्थी रहा हूँ, लेकिन बिल डुरेंट की इस पुस्तक का प्रभाव मैं ये मानता हूँ कि और कहीं पड़ा हो या नहीं, जवाहरलाल नेहरू पर तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो जवाहरलाल नेहरू कहते थे कि मैं अंग्रेजों जैसा ही हूँ, लेकिन रूजवेल्ट पर पड़ा। अगर कोई खोज करेगा तो ये पाएगा कि रूजवेल्ट ने इस किताब को जरूर पढ़ा और यही वजह थी कि दूसरे विश्व युद्ध में रूजवेल्ट ने चर्चिल पर इतना दबाव बनाया कि उनके दबाव में स्टेफर्ड क्रिप्स को 1942 में एक प्रस्ताव बना करके और बाकायदे भारत भेजा। और मैं आपसे ये भी कहना चाहता हूं कि महात्मा गांधी ने अगर अगर महर्षि श्री अरविंदो की सलाह मान ली होती, सी राजगोपालाचारी की सलाह मान ली होती, तो भारत का बंटवारा नहीं होता, क्योंकि जो क्रिप्स का प्रस्ताव था, उस प्रस्ताव, वही प्रस्ताव हमने उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वीकार किया, भारत बंटवारे के साथ। तो मैं ये कहूँगा कि इस पुस्तक का एक बड़ा प्रभाव रूजवेल्ट पर तो ज़रूर पड़ा, और मैं ये कहूँगा कि ये पुस्तक उस भारत की खोज है जो स्वतंत्र होने के अपने अधिकार के लिए उस समय, यानी 1930 में, जान की बाजी लगाकर लड़ रहा था। और जो लोग स्वतंत्रता संग्राम के 1920 से उन्नीस सौ सैंतालीस के इतिहास को जानते हैं और न जानते हो तो आपको पढ़ना चाहिए कि वही समय है। इस पर आचार्य कृपलानी ने अपने मेमोयर में भी लिखा है कि 1930 का वो समय है जब सचमुच स्वतंत्रता संग्राम के नायक अंग्रेजों से बराबरी के स्तर पर बात कर रहे थे, उससे पहले कभी बात नहीं हुई थी। और इस पुस्तक की अगर मैं मुझसे पूछे कि आत्मा कहाँ है, तो ये मैं कहूँगा कि इस पुस्तक की आत्मा उस अध्याय में है जिसका शीर्षक है 1930। और मैंने इसीलिए मेज से इस पुस्तक को उठाया क्योंकि 1930 का अध्याय जहाँ खत्म होता है, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, परंतु ये चार लाइनें मैं पढ़ूँगा ज़रूर। परंतु यह तो तय है, ये पेज नंबर 212 पर है, परंतु यह तो तय है कि भारत के लोगों को पुनः लड़ना होगा। जिस देश के लोग इनके अत्याचार से इतना त्रस्त होने के बावजूद जिस धैर्य और दृढ़ता का परिचय दे रहे हैं, वह भूलेंगे नहीं और न ही शांत बैठेंगे। यह खेल अभी खत्म नहीं हुआ, यह खेल अभी खत्म नहीं हुआ। 1921 इसका पहला चरण था, 1930 दूसरा और तीसरा भी आएगा। ये है will Durant. और ये जो मैंने आपको पढ़कर सुनाया, ये will Durant की भविष्यवाणी है और वो भविष्यवाणी सच निकली। 1930 का साल है क्या? नमक सत्याग्रह का साल है। और इस अध्याय में भी 6 मार्च से शुरू होकर के और धरासना के सत्याग्रह तक का वर्णन है। और मुंबई से 250 किलोमीटर दूर धरासना नाम की जगह है, जहाँ दरअसल नमक का डिपो हुआ करता था। और आप जानते हैं उस धरासना सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? सरोजिनी नायडू ने। सरोजिनी नायडू <clears throat> बीमार थी, दूर इलाहाबाद में थी, लेकिन जब उनको ये पता चला कि धरासना में सत्याग्रह का फैसला हुआ है तो दौड़ती हुई मुंबई पहुँची हैं और धरासना सत्याग्रह पर जो रिपोर्ट आई है उसमें किस तरह की क्रूरता हुई है उसका कुछ वर्णन अंशु जी ने किया। यूपीआई न्यूज एजेंसी का जो मिलर है उसका उद्धरण इस पुस्तक में है और वही कहता है कि रोंगटे खड़े कर देने वाला दृश्य है। अंशु जी, मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूँ। आपने अच्छा अनुवाद किया है, लेकिन मेडिनल मेडिलिन स्लेड का आपने नाम दिया है, उनका परिचय भी दिया है। कौन जानता है कि मेडलिन स्लेड कौन है? क्यों आप भूल गई कि मेडलिन स्लेड को मीरा बहन न लिखें? और मैं तो ये कहूँगा कि हमारे यहाँ हम सुजाता ने खीर खिलाया गौतम को तो गौतम बुद्ध हुए। एक फ्रांस से महिला बी, उनका नाम था बी अल्फासा, वो पांडिचेरी आती हैं और श्री माँ कहलाती हैं। एक महिला आयरिस विवेकानंद की शिष्या बनती है और भगिनी निवेदिता होती है। उसी तरह से मेडलिन स्लेड भी जब गांधी के पास आई तो गांधी जी ने उसका नाम रखा मीरा बहन।
और भारत को जिन्हें जानना होगा, वो मीरा को जाने बगैर भारत को नहीं जान सकता। गांधी ने इसीलिए स्लेड का नाम मीरा बहन रखा। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत की संस्कृति और मूल्य को लेकर के जब हम गुलाम थे, उस समय भी दुनिया में आकर्षण था और ये महिलाएँ उसका उदाहरण है। यानी हर दौर में केवल भारत की संपत्ति के लिए नहीं, भारत की संस्कृति में भी इतना आकर्षण था कि वहाँ से श्री माँ आती हैं, मीरा बहन आती हैं, भगिनी निवेदिता आती हैं और इस संस्कृति पर हमको गर्व होना चाहिए। मैं ये कहूँगा कि 1930 से पहले और ठीक छः साल पहले डॉक्टर साहब ने कई किताबों का उल्लेख किया, लेकिन एक किताब मैं अभी, एक किताब का उल्लेख मैं भी करना चाहता हूँ। हालाँकि वो फिक्शन है, लेकिन उसको ज़रा पढ़िए, बड़ी प्यारी किताब है, छोटी किताब है। 1924 में छपी है और बाद में तो उसके इतने रिप्रिंट हुए हैं, बेहिसाब। पैसेज टू इंडिया, जरा आप पैसेज टू इंडिया पढ़िए। और पैसेज टू इंडिया में ब्यूरोक्रेसी कैसे भारत को खसो, लूट खसोट रही है और भारत किस तरह से लोग दबे जबान अपनी चिंता व्यक्त कर रहे हैं, अपनी पीड़ा व्यक्त कर रहे हैं। होता यह है कि अफसर इतिहास नहीं लिख पाते। मेरे एक मित्र थे आईबी में, एम के धर, एम आई सिक्स का डायरेक्टर ने पहली बार एक ओपन सीक्रेट नाम की किताब लिखी, अपना मेमोयर लिखा। ठीक उसी तरह से एम के धर ने भी ओपन सीक्रेट लिखा, भारत के आईबी के इतिहास की वो अकेली पुस्तक है। उसी तरह से ये जो पैसेज टू इंडिया का ई एम फोस्टर, हो सकता है मैं ये फोस्टर का सही उच्चारण नहीं कर पा रहा हूँ, हो सकता है, लेकिन ई एम फोस्टर की जो पैसेज टू इंडिया है आप पढ़िए। ये छः साल पहले आई थी will Durant से पहले, और ठीक छः साल बाद एक और अद्भुत पुस्तक आई है, और जो मुझे लगता है कि भारत के किस घर में नहीं होगी, शायद सब जगह होगी, और उसका लेखक है Paul Brunton, a sacred a search in sacred India. Paul Brunton तीन साल यहाँ रहता है। बनारस में आज भी होंगे लोग, लेकिन उस समय लाहिरी महाशय भी थे, उस समय सुगंधी बाबा थे, और इस तरह से मेहर बाबा से लेकर के तमाम लोगों के पास वो पाल ब्रंटन जाता है और उसके बाद रमन महर्षि का वो शिष्य हो जाता है। तो मैं ये कहूँगा कि इस पुस्तक के इर्द गिर्द भी पुस्तकें हैं, और अंत में जिस पुस्तक पर चर्चा हम पूरी करने जा रहे हैं, मेरी नज़र में ये अति उत्तम बनी है और अनेक भ्रमों को तोड़ने वाली है। मैं अपनी बात पूरी करता हूँ।
बहुत बहुत आभार गुरुवर। कार्यक्रम अपनी समाप्ति की ओर है। स्नेहिल स्वजनों एवं मंचासीन मनीषियों का हृदय से आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने अपना अमूल्य समय इस कार्यक्रम को सफल बनाने में दिया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र आप सबसे मिलने की अभिष्ट इच्छा लिए आपके स्वास्थ्य की मंगल कामना करता है। आपकी उपस्थिति निसंदेह हमारे अंतर में ऊर्जा का प्रवाह करती है। कार्यालय के सभी उच्च अधिकारीगण, सहयोगी, मीडिया यूनिट, सेवा एवं आपूर्ति विभाग, फोटोग्राफी यूनिट, सभी के प्रशंसनीय योगदान के लिए कोटि कोटि आभार। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र न्यास के अध्यक्ष हमारे प्रेरणा स्रोत श्रद्धेय गुरुवर श्री राम बहादुर राय जी के मार्गदर्शन एवं।